What's up guys, I hope you are doing well. I am Veer, welcome to Study Lover family. तो कैसे हो मेरे दोस्तों, मैं आशा करता हूँ शानदार तरीके से आप लोग अपनी लाइफ को एंजॉय कर रहे हो, अपनी सेहत, फैमिली और पढ़ाई का ध्यान काफी अच्छे से रख रहे हो। आज है बारह नवंबर और आज का जो डिस्कशन है वो इतना शानदार रहने वाला है कि आप लोग सुनने के बाद में ये बोलोगे कि ओ बेटे मौज कर दी। <laughs> यानी कि इतने प्यारे प्यारे आर्टिकल हैं यार, आप लोगों को इस तरीके से अवेयर कराएंगे ये आर्टिकल कि आप लोगों को सुन के चक्षु खुलेंगे कई सारे आर्टिकल। मैं रियलिटी में जब मैं खुद पढ़ रहा था तो मेरा मजा आ गया पढ़ के, ठीक है। अब वही मजा मैं आप लोगों को पढ़ाने में लूंगा, तो वीडियो को एंड तक देखिएगा। दो पार्ट में ये वीडियो डिवाइडेड रहेगी। पहले में हम लोग एडिटोरियल डिस्कस करेंगे और दूसरे पार्ट में हम लोग न्यूज एनालिसिस वाला पोर्शन डिस्कस करेंगे। वीडियो को एंड तक देखने के बाद में अगर आप लोगों को लगे कि यार इसकी पीडीएफ होनी चाहिए तो तुरंत टेलीग्राम पर जाना और टेलीग्राम से जाकर इसकी पीडीएफ डाउनलोड कर लेना। सारी पीडीएफ आप लोगों को एक जगह इकट्ठे मिल जाती है। इसका लिंक भी वीडियो के नीचे आप लोगों को मिल जाएगा। एक लाख पैंतालीस हजार के करीब मेंबर यहाँ पर जुड़े हुए हैं। जैसे मैंने यहाँ पर सारे प्राइज जो अभी रिसेंटली जैसे नहीं जैसे पद्म विभूषण भूषण ये सारे अवार्ड मिले थे वो भी मैंने शेयर कर दी थी, इसकी पीडीएफ वगैरह भी। तो सारी चीजें आप लोगों को इकट्ठे मिल जाती हैं। जो क्वेश्चन पूछता हूँ उनके आंसर भी आप लोगों को मिल जाते हैं। और बाकी आंसर राइटिंग ग्रुप भी आप लोग ज्वाइन करिए, बहुत प्यारे प्यारे आंसर लिखे जा रहे हैं कई सारे लोगों के द्वारा। तो एक दूसरे का आंसर रिव्यू कीजिए और एक दूसरे से कुछ ना कुछ नया जरूर सीखिए, ठीक है। तो ये भी एक अच्छा तरीका होगा आप लोगों का नॉलेज बेस को बढ़ाने का। ओके, तो ये है टोटल आज का जो डिस्कशन आप लोगों के सामने जो स्टार्ट होने वाला है। तो बिल्कुल वो नहीं कहते एक तरीके से अच्छे से एक अच्छा मूड बनाकर लेक्चर को देखा करो ताकि लगे कि यार हाँ आज कुछ नया सीखा है, ठीक है। और इसके चलते एक इंपॉर्टेंट बात मैं यहाँ पर बोलना ये चाहूंगा कि जिनके सफर खूबसूरत होते हैं वो मंजिलों के मोहताज नहीं होते। यानी कि जो इंसान जो है अपने सफर को एंजॉय करता है, अब मंजिल तो बढ़िया होएगी होएगी जब इंसान सफर को एंजॉय कर रहा है। खुद सोच के देखिए ना आप लोग, एक इंसान है कि डेली रो रहा है यार ये पढ़ाई का टाइम कब खत्म होगा यार, पढ़ पढ़ के ना पक चुके हैं यार, यही चलता रहेगा क्या। एक इंसान ऐसा है जो पढ़ाई को एंजॉय कर रहा है, अबे रिजल्ट भाग के निकलेगा यार उसका, सोचो तो सही है एक मिनट। तो इस तरीके से जिंदगी को जियो ना अपना कि आप लोग उस टाइम को एंजॉय कर सको, को कोई भी टेंशन आप लोगों को देखने को न मिले। तो ये वाली जिंदगी होनी चाहिए, ठीक है। तो उस पैटर्न में चलो फिर देखो जिंदगी जीने का मजा क्या आने वाला है। ये क्वेश्चन मैंने आप लोगों से पूछा था, इसका आंसर कई सारे बच्चे बोले थे सर इसको मैप में दिखा देना, तो इसको मैप में दिखाऊंगा। ये ऐसा अभी स्टेट पीसीएस के अंदर क्वेश्चन पूछा गया, तो काफी तगड़ा क्वेश्चन लगा मुझे। एक सिंगल क्वेश्चन है पूछ के चार मैप बेस्ड क्वेश्चन आप लोगों को दे दिए। तो मैप में देख लेंगे एक बार इसको कहां कहां पर क्या क्या लोकेटेड है। और ये क्वेश्चन जो पूछा था इसका आंसर भी आप लोगों को देना था, तो ये भी आप लोग देखिएगा, ठीक है। तो दोनों क्वेश्चन को अटेम्प्ट कीजिए अच्छे से। बाकी आर्टिकल के ऊपर हम लोग नजर डालेंगे कौन कौन से आर्टिकल है। रियलिटी में यार कसम से बोल रहा हूँ, पढ़ने के बाद में ना दो तीन आर्टिकल तो ऐसे थे जिनको पढ़ने के बाद में लगा कि वाह यार क्या लिखे हैं बंदे ने। <laughs> उन्हें कहते वो कहते नहीं कि लिखने वाले के हाथ चूम ले, ऐसा हो गया बिल्कुल। चलिए जो भी है, एक तो आप लोगों को देखने को मिलेगा जो आर्टिकल है बेसिकली डिटेल में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं, वो है ये वाला आर्टिकल। ये वाला आर्टिकल आप लोगों के चक्षु खोल देगा। इसमें बेसिकली आप लोगों को देखने को मिलेगा जो कि आज की डेट में सेंटर और स्टेट के बीच में जो रिवेन्यू का जो डिस्ट्रीब्यूशन होता है, जो पेट्रोल अगर आप लोग गाड़ी यूज करते हैं, बाइक यूज करते हैं या फिर कोई भी ऐसा व्हीकल जिसमें पेट्रोल डीजल यूज होता है, तो ये आर्टिकल आप लोगों को बहुत प्यारा लगने वाला है। आप लोग समझोगे कि क्या मुद्दे चल रहे हैं और क्या क्या चीजें हैं, बहुत कुछ आप लोगों को जानने को मिलने वाला है। अभी रिसेंटली हमारी कंट्री में हमारी कंट्री के जो नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर हैं वो नहीं कहते James Bond of India <laughs> जो डोभाल साहब हैं, तो डोभाल साहब के बारे में हम लोग यहाँ पर बात करेंगे। तो डोभाल साहब के द्वारा एक अभी मीटिंग चेयर की गई है, तो अफगानिस्तान के मुद्दे को कैसे लेकर हम लोग चल रहे हैं तो उसके बारे में है। तो काफी प्यारा आर्टिकल है, काफी डिटेल में हम लोग ये देखने वाले हैं। ये आर्टिकल आया है यहाँ पर ग्लासगो के बारे में, तो इस आर्टिकल को भी काफी डिटेल में डिस्कस करूंगा। बहुत सारे क्वेश्चन आप लोग यहाँ पर बन सकते हैं, खासकर प्रीलिम्स के पॉइंट ऑफ व्यू से भी, और इंटरव्यू क्वेश्चन बन सकते हैं। तो काफी कुछ कंबाइन करके डिस्कस करूंगा यहाँ पर, ताकि आप लोगों के आसपास के जो भी आर्टिकल्स हैं वो सारे कवर हो जाए। तो इसको इस तरीके से हम लोग देखने वाले हैं, ठीक है। ये वाला जो आर्टिकल है यहाँ पर तमिलनाडु के अंदर अभी बाढ़ देखने को मिली है, तो उसके बारे में आर्टिकल है। तो एक ओवरव्यू दूंगा ताकि पता रहे कि चल क्या रहा है, छूटेगा कुछ नहीं। देखिए कोई भी आर्टिकल छूटता नहीं है, ठीक है। इसलिए मैं जो आर्टिकल आप लोगों को ये लगता है ना कि जो मुझे लगता है कि ज्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, उसके भी कुछ ना कुछ पॉइंट्स ऐसे होते हैं कि उन्हें कहते हैं खोटा सिक्का भी काम आ जाता है। तो वो आर्टिकल पूरा लिखा है तो ऐसा नहीं कि पूरा ही खराब लिखा हुआ है, तो दो चार पॉइंट ऐसे जहां देखने को मिल जाते हैं वो मैं यहाँ पर जरूर डिस्कस करूंगा। डीमोनेटाइजेशन के बारे में फिर से आर्टिकल आया, पांच साल पूरे हो गए हैं, एक ऐसा माहौल बना था देश के अंदर पर। लेकिन ये आर्टिकल पढ़ते पढ़ते मुझे एक, मतलब एक चीज लगी मुझे आज इस आर्टिकल को देखते देखते, आज क्या एक आर्टिकल नहीं दो आर्टिकल ऐसे थे। एक तो ये वाला आर्टिकल था डीमोनेटाइजेशन वाला। अभी हिंदू जो है जो आप लोगों को पीडीएफ प्रोवाइड कराता है उसमें जो बेसिकली ये आप लोगों को दे रखा है, ठीक है। इसमें मुझे ये लग रहा था कि हिंदू जो है कलर बचा रहा है, ठीक है, अपना पैसा बचा रहा है, ब्लैक एंड व्हाइट पिक्चर दे रखी है। <laughs> तो मैंने जहां से पीडीएफ डाउनलोड करता हूँ, जो परचेज कर रखा है वहां से खरीदता हूँ, वहां पर बेसिकली ये थी रंगीन मिजाज की पिक्चर, और देखा मैंने पीडीएफ में तो उसमें थी ब्लैक एंड व्हाइट। ऐसा इसके द्वारा यहाँ पर किया गया, ठीक है। ये वाली पिक्चर दे रखी है और यहाँ पर रंगीन मिजाज की दे रखी है, तो ऐसा लग रहा है कलर के पैसे बचा रहा है आजकल the Hindu loss में चल रहा है। <laughs> चलिए जो भी है, लग रहा है कि एक तरीके से नहीं, थोड़ा सा रंगीन चीजें देखकर इंसान का जो मिजाज होता है थोड़ा सा रंगीन हो जाता है, पढ़ने में मजा आता है, वो नहीं कि कलरफुल पिक्चर दिख रही है, तो वो वाली चीजें। ओके, तो आर्टिकल काफी प्यारे हैं, इसके ऊपर भी हम लोग यहाँ पर नजर डालेंगे और जानेंगे क्या क्या इंपॉर्टेंट मुद्दे हैं। ये वाला जो आर्टिकल है ये बेसिकली एजुकेशन सिस्टम के बारे में बात कर रहा है, कहां पर, ये बेसिकली तमिलनाडु के अंदर में। तो इस आर्टिकल को जानेंगे, इस आर्टिकल में कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट है जो कि पता होने चाहिए कि हाँ क्या क्या मुद्दा है। तो इस आर्टिकल को जरूर डिस्कस करेंगे, एक ओवरव्यू ले लेंगे, और इसी के साथ में आप लोगों को नेशनल एजुकेशन जो पॉलिसी है हमारे देश की, उसका भी छोटा सा एक ओवरव्यू आप लोगों को दूंगा ताकि उसको भी आप लोग रिवाइज कर सकें। तो रिविजन भी साथ साथ में चलता रहेगा, तो छोड़ने वाला कुछ नहीं। इसी के साथ में यहाँ पर ये है डेटा पॉइंट, किस किस को कितने डोज मिल चुके हैं, तो आप लोग खुद बता दीजिए आप लोगों ने कितने डोज ले लिए, एक डोज लिया फिर दो डोज लिया, बताइए आप लोगों ने कितने डोज लिए, ठीक है। तो ये है कुछ बातें, डिस्कशन स्टार्ट करते हैं, आगे बढ़ाते हैं, काफी प्यारे रहने वाला है, एंड तक वीडियो को साथ में बना रहिएगा। वीडियो थोड़ी सी लेंथी होगी क्योंकि यार देखो जब डिटेल में चीजें पढ़ी जाती हैं तो थोड़ा सा लेंथी हो जाती है चीजें, ठीक है। तो उसको मत बोला करो कि सर एक घंटे से ऊपर पहुंचा दी वीडियो, यार मुझे दिक्कत होती है इसको अपलोड करने में, सारा काम करने में, आप लोगों को तो मजा लेना चाहिए उस चीज का, ठीक है। तो अच्छे से एंजॉय कीजिएगा, बहुत कुछ आप लोगों को प्यारा जानने को मिलेगा, ठीक है। इसी के साथ में एक इंपॉर्टेंट मुद्दा आज के आर्टिकल में आप लोग को ये देखने को मिलेगा कि एक बच्चे के द्वारा मुझे लगभग एक सौ नौ या एक सौ ग्यारह के करीब मैसेज सेंड किए गए। उसने ये बोला कि सर प्लीज कुछ वोकैबुलरी इंक्लूड कर लिया करो। वोकैबुलरी इंक्लूड करने का क्या फायदा होगा, तो बेसिकली उसने ये भी लिखा है, बोला है कि सर अगर वोकैबुलरी इंक्लूड करेंगे तो आंसर राइटिंग में हमको लिखने के लिए अच्छे शब्द मिलेंगे, हम लोग अच्छा ऐसे लिख पाएंगे, हम लोग एथिक्स का पेपर अच्छा कर पाएंगे। सर हम इंटरव्यू देने जाएंगे तो हम लोग अच्छे से अपनी वोकैबुलरी यूज कर कर एक अच्छे से वहां पर एक अच्छा इंटरव्यू दे पाएंगे। सर वोकैबुलरी इतनी इंपॉर्टेंट है, इनको इंक्लूड कर लो। तो मैंने डिसाइड किया है कि एटलीस्ट मिनिमम डेली पांच वोकैबुलरी तो आप लोगों को जरूर दिया करूंगा, ठीक है। पांच वोकैबुलरी जो आप लोगों को मिला करेंगी, कोशिश करना उसके ऊपर एक सेंटेंस फॉर्म करने की कोशिश करना, तो इससे आप लोग की जो इंग्लिश है वो आप लोग को इंप्रूव होती हुई नजर आएगी। पांच शब्द भी डेली अगर आप लोग अपने जो उन्हें जखीरे में अगर ऐड कर रहे हैं तो आप लोगों को मजा आएगा, आपकी इंग्लिश जो है वो इंप्रूव होती नजर आएगी। और इंग्लिश एक ऐसी चीज है यार आज की डेट में, ये ऐसी चीज हो चुकी है कि इंसान की लाइफ का पार्ट बन चुकी है, ठीक है। अगर आप लोग कहीं जाते हैं, जैसे साउथ इंडिया में चले गए तो आप लोगों को वहाँ की लैंग्वेज नहीं आती है, तो इंग्लिश एक कनेक्टिंग मीडियम बन चुकी है, तो उस तरीके से देखेंगे तो वोकेबलरी वाला मुद्दा मुझे अच्छा लगा तो इसको इंक्लूड करूंगा। हालांकि मैं पहले किया करता था, पर वही ये चीजें थोड़ी चेंज होती रहती हैं। एक और बच्चा बोला था कि sir map based question include किया करो, ठीक है। तो मैप बेस्ड क्वेश्चन पहले मैं किया करता था, स्टार्टिंग में डेली आप लोगों को एक मैप बेस्ड क्वेश्चन दिया करता था। हालांकि अब स्टार्टिंग में नहीं देता, पर बीच में आप लोगों को पता है कि मैप वगैरह मैं सारे दिखाता रहता हूँ। चलिए वो क्वेश्चन भी हम लोग इंक्लूड कर लेंगे, तो टेंशन बिल्कुल नहीं लेने का, ठीक है। आइए अब आगे बढ़ते हैं, आर्टिकल का मजा लीजिए, ठीक है, इसको और प्यार का मजा लीजिए, तो आर्टिकल का मजा लीजिए आप लोग। बात करते हैं यहाँ पर, ये है हमारे जेम्स बॉन्ड, ठीक है। आप लोगों ने एक दोहा सुना होगा, सतसैया के दोहे रे जो नाविक के तीर, देखन में छोटे लगत घाव करत गंभीर। तो ये वही है कि देखन में छोटे लगते हैं पर लेकिन घाव बड़ा गंभीर करते हैं। तो यह ये है कौन है, ये ये है जीरो जीरो सेवन यानी कि इंडियन जेम्स बॉन्ड, ये है हमारे जो नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर। तो इनके द्वारा अभी एक मीटिंग जो बुलाई गई उसके बारे में हम लोग बात करेंगे। ये जो मीटिंग थी ये अफगानिस्तान के जो मुद्दा है तालिबान से रिलेटेड उसके बारे में बात करेगी। और इंटरेस्टिंग चीज यहाँ पर क्या है, इंटरेस्टिंग चीज है कि ये तीसरी मीटिंग है, इससे पहले दो मीटिंग ऑलरेडी हो चुकी है दो हज़ार अठारह और उन्नीस के अंदर में। I think वो ईरान के अंदर दो मीटिंग हुई है, ठीक है। सबसे पहले आप लोग अफगानिस्तान को मैप में निहारिए, अपनी प्यारी कंट्री कहां पर है, तो यह अपनी प्यारी कंट्री। अफगानिस्तान कहां पर है, तो यह अफगानिस्तान हमारा पड़ोसी देश। अगर थोड़ा सा जूम करके इसको देखोगे तो कुछ ऐसा दिखेगा आप लोगों को ये नक्शा, ठीक है। इस नक्शे में यहाँ पर इसकी कैपिटल है काबुल। काबुल याद रखिएगा, आप लोगों ने एक वरुण धवन की मूवी नहीं आई थी कि हम आपकी बेटी से प्यार करना चाहते हैं, आप लोगों को कबूल है कबूल है कबूल है, तो वो वाली बात है। तो काबुल है इसकी कैपिटल और अफगान अफगानी है इसकी करेंसी। तो इसी के साथ में बात करें तो तजाकिस्तान, उज्बेकिस्तान, तुर्कमेनिस्तान, ईरान और पाकिस्तान, ये इसके पड़ोसी राज्य हैं जो टच करते हैं पांच राज्य। नहीं गलत है, पांच राज्य टच नहीं करते हैं, तो भाई साहब हम भी टच करते हैं, ठीक है। तो हम अभी जिंदा हैं, हमको मत भूल जाना। तो हमारी कंट्री का एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आप लोगों से बन जाता है कि हमारे देश का कौन सा एरिया है जो अफगानिस्तान को टच करता है। तो आप लोगों को ऑप्शन देगा जम्मू एंड कश्मीर, इसी के साथ में लद्दाख, इसी के साथ में हरियाणा, इस तरीके से बोल देगा अफगानिस्तान के साथ में कौन सा टच करता है। तो कंफ्यूज कंफ्यूज याद मत जाना वहां पर एग्जाम में। ये हमारी कंट्री का लद्दाख जो यूनियन टेरिटरी है वो टच करता है, ना कि जम्मू एंड कश्मीर। पहला ऑप्शन जम्मू एंड कश्मीर ही होगा, क्योंकि एग्जामिनर जानता है आप लोग की इमोशन के साथ में खेलना, कि आप लोग जो है इमोशनल होकर एग्जाम में क्वेश्चन पेपर को पढ़ते हो, ना कि एक तरीके से एनालिटिकल वे में। तो ये क्वेश्चन डायरेक्ट आप लोगों का गलत होगा, ठीक है। तो पहले मैप देख लिया, अब समझते हैं बातें। ये पर्सनली मुझे काफी इंपॉर्टेंट लगा ये वाला <laughs> <laughs> हुआ क्या बेसिकली हम लोगों ने जब इनविटेशन दिया, वो नहीं कहते न्योता देते हैं गांव में, चलो भाई आ जाना यार, आज ना जन्मदिन है घर पे, ठीक है। तो हमारे डोभाल साहब ने बोला कि यार जन्मदिन है अफगानिस्तान की, अफगानिस्तान में तालिबान का जन्म हुआ है तो उसके जन्मदिन पे आ जाना आप सभी लोग। तो यहाँ पर दो ऐसे दोस्त थे जिन्होंने मना कर दिया। ये लंगोटिया यार है यहाँ पर पाकिस्तान और चाइना। तो चाइना के द्वारा तो खैर हालांकि अच्छी बातें बोली गई हैं कि भाई साहब हमारा शेड्यूल थोड़ा बिजी चल रहा है तो हम लोग आ नहीं पाएंगे, तो यार वो ना हमारी तरफ से ना पहले सॉरी है भाई। तो यहाँ पर पाकिस्तान क्या बोला, ऐसा है ये फालतू की चीजें तुम मुझे बुला रहे हो ना, ये ये हम बिल्कुल पार्टिसिपेट नहीं करेंगे, क्योंकि ये तो बोल नहीं सकते थे कि हमारे पास में टाइम नहीं है, क्योंकि टाइम की तो पूरी भरमार है, फालतू के काम करने के लिए दुनिया भर के टाइम है, तो ये सब जो है बोल नहीं पाते। पर इन्होंने साफ साफ मना कर दिया कि भाई साहब नहीं आने है, तुमको जो करना है कर लो। अजीत डोभाल बोले ठीक है, अब तो हम जो करना है वो कर ही लेंगे। तो चाइना और पाकिस्तान ने हमारा इन्विटेशन जो है वो रिजेक्ट कर दिया। तो इसी मुद्दे को अब आगे समझते हैं हुआ क्या और कौन कौन आए। वो नहीं कि तुम नहीं आओगे तो क्या हमारी शादी नहीं होगी, बिल्कुल होगी भाई साहब, हम लोगों ने औरों को बुला लिया, तो और आगे अच्छे से नाचे, डांस किया, अच्छे से काम किया, डिस्कस किया और चले गए। तो तीसरी मीटिंग थी, तीसरी मीटिंग थी, इससे पहले दो हो चुकी हैं, बोला मैंने भी अट्ठारह और उन्नीस में, और वो ईरान के अंदर हुई थी। तो ये जो तीसरी मीटिंग थी इसके अंदर तीन बातें बड़ी ही प्यारी बोली गई। ये तीन बातें जो है इनमें सबसे बड़ा मुद्दा ये भी है कि देखिए इंडिया को ना आज की डेट में अपने देश की पॉलिसी कैसी है अफगानिस्तान को लेकर वो डिसाइड करनी चाहिए। ये बिल्कुल ऐसे ही है कि लड़का और लड़की जो है वो एक दूसरे को पसंद करते हैं, डेली लड़का बोलता है लड़की को देखता है, डेली लड़की लड़के को देखती है, पर लेकिन हम लोग एक दूसरे को मैं नहीं चाहते कि हम जब एक तरीके से नहीं, वो एक तरीके से एक्सेप्ट करने के लिए तैयार नहीं है कि हाँ रिलेशन बढ़ा तो रहे हैं पर लेकिन उसको एक्सेप्ट नहीं किया जा रहा है। ऐसा ही कुछ इंडिया और तालिबान के बीच में चल रहा है। हम लोग काफी लंबे समय से एक दूसरे को देख रहे हैं, सोच रहे हैं कि रिलेशन बना ले आगे, पर लग रहा है कि यार पता नहीं सोसाइटी क्या कहेगी, समाज क्या कहेगा, तो वो मुद्दा बार बार बना हुआ है। तो यहाँ पर अभी इन मुद्दों को सुलझाने की कोशिश करेंगे। तो इनके द्वारा तीन पॉइंट यहां पर बोले गए। सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट तो यहां पर यह बोला गया है, आज की डेट में अगर बात करें जो ये मीटिंग हुई है इससे क्या मुद्दा निकल कर आता है कि मीटिंग तो होगी, तो इससे इंपॉर्टेंट मुद्दा ये निकल कर आता है कि हमारी कंट्री भी भाई साहब इच्छा रखती है, मतलब हमारी भी कुछ इच्छाएं हैं, हमारी भावनाएं हैं। वो इच्छा क्या है कि हम भी चाहते हैं कि अफगानिस्तान में जो भी लोग पावर में रहे उनके साथ में हमारे रिलेशन अच्छे रहें और हम उनके साथ में अच्छे से काम करें मिलजुल कर। तो ये पहला मुद्दा बोला। दूसरे मुद्दे में क्या बोला कि देखो यार यू एस से निकल गया अपना नेटो को लेकर। नेटो क्या है, इसको बोलते हैं नॉर्थ अटलांटिक ट्रीटी ऑर्गेनाइजेशन। चलिए क्वेश्चन आप लोगों से पूछता हूं, ये बताइए नेटो के टोटल कितने मेंबर हैं, ठीक है, और अभी रिसेंटली कौन सा मेंबर इसके अंदर ऐड हुआ है। तो ये जो है बेसिकली इनका मुद्दा ये है कि एक तरीके से जब से यहाँ पर नेटो निकला है, ठीक है, तो यहाँ पर रेस्पॉन्सिबिलिटी बन जाती है पड़ोसियों की। वो नहीं कहते कि मोहल्ले में क्या चल रहा है, पड़ोसी थामो भाई साहब, यू एस ए तो निकल लिया, अब पड़ोसी कौन हो गए, पड़ोसी हो गए आसपास वाले देश। तो आप लोग देखो भाई साहब मोहल्ले में क्या रायता फैल रहा है, तो कुछ भी दिक्कत हो तो देख लेना। तो ये है बेसिकली, अब देखेंगे मिलकर पड़ोसी, और तो इनकी चलते एक रेस्पॉन्सिबिलिटी बन जाती है, और इंडिया भी पड़ोसी है तो रेस्पॉन्सिबिलिटी हमारी बन जाती है, तो हम भी देखेंगे मुद्दे को। तीसरा जो मुद्दा निकल कर आया, ये मुद्दा ये है कि अफगानिस्तान के अंदर, ये बड़े इंपॉर्टेंट मुद्दा है यार, यहाँ पर लोग ना आज के टाइम भूखे मर रहे हैं, लोगों के पास में जॉब नहीं है, लड़के और लड़कियों को एक क्लास में नहीं बैठने दिया जाता है, बल्कि लड़कियों को तो स्कूल में ही नहीं जाने दिया जाता है, ऐसी चीजें देखने को मिलेगी। तो यहाँ पर बेसिकली अफगानिस्तान में जो ह्यूमैनिटेरियन क्राइसिस है, यानी कि जो एक तरीके से बिल्कुल ना त्राहिमाम मच गई है, उसका सोल्यूशन निकालने की बात की जा रही है। और बोला यह गया है कि भाई साहब देखो, उन्हें कहते हैं कि आपस की लड़ाई बंद करो। वो नहीं कहते कि एक तरीके से, हालांकि वो थोड़ा <laughs> गंदा सा डायलॉग है कि लड़ाई लड़ाई बंद करो और आगे डैश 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 जो भी है, तो आपस में लड़ाई बंद करो और अफगानिस्तान में जो प्रॉब्लम चल रही है उसका सोल्यूशन निकालो। तो ये मुद्दा इनके द्वारा भी यहाँ पर सामने रखा गया है, तो इसके ऊपर ये काम करने के लिए तैयार है। अभी इंटरेस्टिंग चीज क्या है, इंटरेस्टिंग चीज यहाँ पर यह है कि देखो यार, हम वो इंसान है जो हम किसी के साथ में गुस्सा भी होता है ना तो उसको फिर भी अपनी थाली में खाना खिला लेते हैं। चाइना के साथ में हमारी लड़ाई है बहुत तगड़े वाली एल ए सी को लेकर, जिसको बोलते हैं लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल। और लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल अगर आप लोग देखेंगे तो आप लोग को देखने को मिलेगी इंडिया और चाइना के बॉर्डर पर, ठीक है। ये भी लद्दाख में ही है, याद रखना। ये नहीं कि जम्मू एंड कश्मीर जो सब चिल्लाते रहते थे ना, देखिए हमारी कंट्री के पॉलिटिशियन ने बड़ा ही शानदार वो कह सकते हैं आप लोग स्टेप उठाया। उसमें ना सब कहते थे जम्मू एंड कश्मीर का मुद्दा है, जम्मू एंड कश्मीर का मुद्दा इंडिया और पाकिस्तान के बीच में, तो उल्टा कर दिया काम, जम्मू एंड कश्मीर का नाम ही खत्म कर दिया, लद्दाख रख दिया पर उठाकर। यानी कि अब ये नहीं बोला कोई जम्मू एंड कश्मीर का मुद्दा इंडिया और चाइना के बीच में, लद्दाख का मुद्दा है भाई साहब, ठीक है। तो जम्मू एंड कश्मीर का एक नाम खराब कर रखा था ना वो, तो वो नाम ही साइड में कर दिया। तो ये मुद्दा आप लोगों को देखने को मिलेगा। और नॉर्मली चाइना और पाकिस्तान तो इसके ऊपर अपनी रोटियां सेकते हुए नजर आते हैं। तो एल ए सी के मुद्दे को लेकर हम ऑलरेडी एक दूसरे के सामने खड़े हुए थे, ठीक है। इमरान खान जो है वो कश्मीर के मुद्दे पर बार बार अपना बॉर्डर क्रॉस करते रहते हैं, माने अपने दोस्तों को भेजते रहते हैं जाओ घूम कर आओ, अपना कुछ बिरयानी सिरयानी इंडिया के अंदर खा कर आओ। तो हमारे जो फौजी भाई हैं वो पकड़कर उनको दबाकर बिरयानी खिलाते हैं फिर। <laughs> तो ये मुद्दा देखने को मिलता है दोनों देशों के बीच में। तो फिर भी ये मुद्दा देखते देखते भी हमारा देश जो है इनको बुला रहा है कि आओ यार बात कर लेते हैं, ऐसा है फालतू की चीजें साइड में रखते हैं, मिलजुल कर मुद्दे की बात करते हैं। तो चले इंडिया ने बुला लिया, पर लेकिन क्या किया, सीधा सीधा मना कर दिया पाकिस्तान ने। तो पाकिस्तान ने बीजिंग ने तो बोला कि टाइम नहीं है, चलो सही है, एक सभ्य आंसर दिया बीजिंग ने तो अपनी इज्जत थामते हुए। पर पाकिस्तान कभी इज्जत बेइज्जती की बात नहीं करता है, ठीक है। पाकिस्तान तो हमेशा क्या कहता है कि भाई साहब खुला खुला बोलेंगे जो बोलेंगे तो, ठीक है। इसके अलावा उन्हें कहते हैं कि गीता पर हाथ रखकर कसम खाते हैं, जो कहेंगे खुल्लम खुल्ला कहेंगे। तो ये बात यहाँ पर आप लोगों को देखने को मिलता है बेसिकली पाकिस्तान की साइड से, ठीक है। तो अभी इनका क्या देखने को मिला, इनका ये देखने को मिला कि अभी अफगानिस्तान के साथ में जो इंगेजमेंट है, अगर उसके बारे में आप लोग बात करें तो आज की डेट में ये चाहते ही नहीं है कि इंडिया जो है उसका पार्ट बने। यानी कि पाकिस्तान चाहता है कि तालिबान हमारा लंगोटिया यार है, इतने दिनों से हम लोगों ने उसको उन्हें कहते हैं कि पानी दे देकर सींचा है कि तालिबान आएगा तालिबान आएगा तो मजा आएगा, तो तालिबान आ गया तो उन्हें कि भेड़िया आएगा भेड़िया आएगा तो भेड़िया आ गया। देखिए तो देखिए क्या होगा, तो वो मुद्दा देखने को मिला। तो ये चाह ही नहीं रहा है कि इंडिया जो है उसका पार्ट बने, पहला ये मुद्दा है। और आप लोगों ने एक शब्द सुना होगा जो बड़ा ही प्यारा शब्द है, और ये जो शब्द है पाकिस्तान पर बड़ा शानदार साइड भी बैठता है। यहाँ पर आप लोगों ने एक वर्ड नहीं सुना होगा, इस आदमी को बहुत चुल है, तो यहाँ पर चुललेसनेस बोला गया है। तो जब इसका मीनिंग मैंने सोचा आप लोगों को हिंदी में बताऊं तो चुलबुलापन लिखा हुआ आ रहा था, तो मुझे लगा यार पाकिस्तान के लिए ये शब्द अच्छा नहीं है, ठीक है। <laughs> तो फिर भी मैंने इसका ऑल्टरनेटिव देखा तो एक आया गवारपन। तो यानी कि एक तरीके से पाकिस्तान के द्वारा जो हरकतें की गई है, पाकिस्तान के द्वारा नहीं बोला जाएगा क्योंकि पाकिस्तान में भी हमारे जैसे ही लोग रहते हैं, पाकिस्तान की गवर्नमेंट की हरकतें हैं ये, ठीक है। तो यहाँ पर एक बेसिकली गवारपन इनका देखने को मिला जो उन्होंने रिफ्यूज कर दिया। और ये तो ये तो करा ही करा, इसके साथ में एक और बड़ी हरकत करी कि हमारे देश में से जो अनाज वगैरह जो दवाइयां वगैरह जाती है काबुल को, उसको भी एक्सेस देने से मना कर दिया। यानी कि इंडिया ने ये बोला था, देखिए हमारी कंट्री में ना अजीत डोभाल जो है बड़े ही एक तरीके से शातिर आदमी है, जब इमेज खराब करने की बात आती है ना तो पाकिस्तान की दबा दबा कर इमेज खराब करते हैं। यानी कि हमारे पास में ऑल्टरनेटिव है, हम लोग चाबहार पोर्ट से होते हुए बेसिकली अफगानिस्तान में सामान पहुंचाते हैं, पर उन्होंने जानबूझकर बोला कि यार पाकिस्तान थोड़ा रास्ता दे दो कि हम लोग चाहते हैं अफगानिस्तान में दवाई और बेसिकली गेहूं वगैरह भेज सकें। अब अजीत डोभाल ने तो बेसिकली पता था कि पाकिस्तान मना करेगा, तो इससे क्या हुआ, पाकिस्तान की और बेइज्जती हुई ना कि देखो अफगानिस्तान में ना लोग भूखे मर रहे हैं और ऐसी ऐसी चीजें हो रही है और पाकिस्तान ना रास्ता ही नहीं दे रहा है, पाकिस्तान कितना गंदा देश है। तो ये होता है चीजों को <laughs> बेसिकली स्मार्टली टैकल करना, यानी कि इमेज खराब कर डाली पाकिस्तान की। तो ये कंडीशन आप लोगों को देखने को मिलेगी। तो पता था कि हाथ तो भरने वाला है ही नहीं, जो इंसान अपने ऊपर से फ्लाइट उड़ाने की एक तरीके से वो नहीं दे रहा है, अलाउ नहीं कर रहा है, वो बेसिकली आप लोगों को रोड देगा अंदर जाने के लिए। तो ये पता ही था अजीत डोभाल साहब को, तो उन्होंने बेसिकली पत्ता खेल दिया, तो और इमेज खराब करो, ऐसे ही चलेगा काम। तो ये जो दिल्ली डिक्लेरेशन हुआ है तो इसमें हमारे दो लंगोटिया यार नहीं है, जैसे कि मैंने आप लोगों को बताया, तो ये यहाँ से गायब है। तो ये दो लंगोटिया यार तो गायब है, पर लेकिन आठ जो हमारे दोस्त हैं वो उन्होंने पार्टिसिपेट किया, और जिसमें दो हमारे भी लंगोटिया यार और अच्छे हैं, वो है रसिया और बेसिकली ईरान। उन्होंने पार्टिसिपेट किया, काफी अच्छे से बैठे, समोसे चाय पानी पिया, मजे किए एंजॉय में, और फिर उसके बाद में कुछ बातें देखने को मिली। तो उसमें अगर बात करें, देखिए अभी एक इंपॉर्टेंट मुद्दा ये भी है, अभी रिसेंटली अगर बात करें डिस्कशन शंघाई कॉर्पोरेशन ऑर्गेनाइजेशन का, ठीक है, दुशानबे में सितंबर में हुआ था, तो वहां पर भी कई सारे मुद्दे सामने निकल कर आए। सबसे इंटरेस्टिंग मुद्दा क्या रहता है, जब मुझे शंघाई कॉर्पोरेशन के बारे में डिस्कस करने का मजा आता है ना, उसमें ये लगता है कि जब भी शंघाई कॉर्पोरेशन में जो बेसिकली टेररिज्म के बारे में मुद्दा बात करते हैं तो इंडिया और पाकिस्तान दोनों उसका पार्ट रहते हैं, ठीक है। तो इंटरेस्टिंग क्या क्या रहती है कि टेररिज्म के बारे में पाकिस्तान सबसे ऊपर रहता है कि हाँ भाई साहब ये सेंचुरी है, पाकिस्तान जो है बेसिकली एक तरीके से होनी है कि जैसे लोग जो होते हैं घरों में प्योद लगाते हैं अपना वो उगाने के लिए, पेड़ उगाने के लिए, तो ये टेररिज्म उगाने के लिए बेसिकली अपने घर में प्योद लगाते हैं, और उसी को खत्म करने के लिए फिर पाकिस्तान के साथ में हम लोग बोलते हैं अच्छा टेररिज्म को खत्म करेंगे। तो ये तो एक तरीके से मजाक वाली बात हो जाती है कि जो टेररिज्म फैला रहा है उसी को बोल रहे हैं कि तुम टेररिज्म खत्म करोगे, नहीं क्लास में सबसे शैतान बच्चे को ही मॉनिटर बना देना, <laughs> तो वो वाली कोशिश की जाती है शंघाई कॉर्पोरेशन ऑर्गेनाइजेशन में हर बार। तो टेररिज्म को रोकना है, टेररिज्म की जो फाइनेंसिंग हो रही है यानी कि आतंकवाद को जो पैसा हो रहा है उसको रोकना है, और इसी के साथ में रेडिकलाइजेशन यानी कि जिस तरीके से नहीं एक तरीके से काफी क्रिटिकल चीजें हो जाती हैं किसी पर्टिकुलर मुद्दे को लेकर, रेडिकल थॉट निकल कर आते हैं कि हाँ हम लोग इसको ऐसा कर देंगे, यानी एक तरीके से बिल्कुल कि हाँ शांति के स्वभाव में रहना है, उस वाले मुद्दे पर फोकस करना है, ज्यादा रेडिकल नहीं होना है। कि जैसे आप लोगों ने देखा होगा रामायण में, रामायण में जब राम जी से वो धनुष टूट जाता है उठाते हुए, तो उस टाइम पर क्या होता है, लक्ष्मण जो है कूद कूद कर आता है, <laughs> कह रहा है कि नहीं परशुराम आता है कि मैं मैं सारे उसका नाश कर दूंगा धरती पे से, तो लक्ष्मण कूद कूद कहता है हाथ तो लगा के दिखा मैं देखता हूँ। <laughs> तो फिर राम समझाता है कि ठहर जा ठहर जा, देख तो ले सामने कौन है। तो वो वाली बातें देखने को मिलती है यहाँ पर। तो ये इस तरीके से चीजें कि इंसान को एक तरीके से नहीं, एक तरीके से चीजों को देखकर अपना रिप्लाई करना चाहिए। अभी अगर बात करें काबुल के बारे में, तो यहाँ पर आप लोगों को देखने को मिलेगा कि इंडिया भी क्या चाहता है और बेसिकली आसपास वाले देश ये चाहते हैं कि यार देखो यहाँ पर ना जो इंटरिम गवर्नमेंट चल रही है उसको हटा दो। इंटरिम गवर्नमेंट क्या होता है, मतलब एक तरीके से ऐसी गवर्नमेंट जो कि चुनी नहीं गई है, बस हाँ कुछ टाइम के लिए तामझाम थामने आ गई है, उसको हटाओ यार, एक इलेक्टेड गवर्नमेंट लेकर आओ, यानी कि जनता के द्वारा चुनी हुई इलेक्टेड लाओ, चुनाव सुनाव करवाओ, लोगों को पार्टी सार्टी दो, उन्हें कहते हैं लोगों को पार्टी सार्टी दो, वोट वोट लो, तो फिर आओ यहाँ पर। और इसी के साथ में एक बोला गया सुलह कर लो, यानी कि और भी तो पॉलिटिकल पार्टी है, अब तालिबान अकेला तो यहाँ पर है नहीं, और भी पॉलिटिकल पार्टी है, उनको भी साथ में लेकर चलो। तो एक ऐसा सिस्टम स्टेब्लिश करो ताकि लोगों को भी मजा आए कि हाँ कुछ चल रहा है, ठीक है। वही जो कोई राहुल गांधी जी बोलते हैं कि ये मजा मैं सबको देना चाहता हूं, तो वही मजा यहाँ पर लोगों को मिलना चाहिए, तो वही बातें यहाँ पर भी होनी चाहिए। तो दिल्ली डिक्लेरेशन जो है वो यही कहता है कि देखो यार विश्वास के ऊपर ना डोर टिकी होती है, तो एक तरीके से काफी एक विश्वसनीय उपलब्धि भी है कि आप लोग इन चीजों को लेकर आगे चलो। और सबसे अच्छी बात यह कि सबके अलग अलग डिफरेंस है आज के डेट में तालिबान के साथ में, यानी कि किसी की बनती नहीं है ढंग से, छोड़कर पाकिस्तान और चाइना को और कोई पसंद नहीं कर रहा है, पर फिर भी काम तो करना पड़ेगा, अब आगे है तो करो भैया। ये तो वही बात है कि पहले जर्मनी को कोई नहीं चाह रहा था यूनाइट हो जाए, अब जर्मनी यूनाइट कर दी बिस्मार्क ने, तो अब तो भाई साहब सबको मानना ही पड़ेगा, तो वही बात हुई। तो तुर्कमेनिस्तान जो है, जो यहाँ पर अभी आप लोगों को देखने को मिलेगा, अगर बात करें ये वाला आप लोग मैप देखेगा बेसिकली, ठीक है। तो तुर्कमेनिस्तान क्या है, काफी एक अच्छा पड़ोसी देश है यहाँ पर अफगानिस्तान का। तो तुर्कमेनिस्तान भी बोल रहा है कि अच्छे रिलेशन आगे बढ़ाते हैं, ठीक है, चलो यार ठीक है, फालतू की बातें छोड़ते हैं। तो मिनिस्ट्रियल डेलीगेशन यहाँ पर भेजा जा रहा है कि कैसे कनेक्टिविटी बनाएंगे और कैसे तालिबान के साथ में काम करेंगे। सेम काम उज्बेकिस्तान कर रहा है, वो भी चाह रहा है कि मिलकर काम किया जाए। तो तुर्कमेनिस्तान भी और उज्बेकिस्तान भी, तो दो पड़ोसी देश हैं, तो ये मिलकर आगे चीजों को लेकर चलने की काम कर रहे हैं बेसिकली अफगानिस्तान के साथ में। तो ये भी सहमत हो रहे हैं कि हम लोग आने वाले टाइम में ट्रेड वगैरह, रेलवे की लाइन बिछाएंगे और भी आने जाने के रास्ते देंगे, तो अच्छे से काम करेंगे मिलकर। ऐसा नहीं है यार बेसिकली मतलब हम ना अब अच्छे से अच्छे बच्चों की तरह मिलकर रहेंगे एक दूसरे के साथ में। तो ये सारी बातें रखी गई यहाँ पर, तो अच्छी बातें हैं। रसिया और ईरान जो है वो अभी क्या कर रहे हैं, वो बेसिकली चीजों को देख रहे हैं कि चीजों को कैसे लेकर चलना है, क्योंकि ये एक एक थाली के चट्टे बट्टे नहीं, कई थाली के चट्टे बट्टे हैं। जैसे आप लोगों से पूछ ले अगर यहाँ पर कि ट्रायो का प्लस क्या है, तो ट्रायो का प्लस में क्या है, यहाँ पर यू एस ए, चाइना और बेसिकली रसिया, और प्लस में इसको पाकिस्तान को डाल दिया। देखिए आप लोगों ने पी फाइव प्लस वन, ठीक है, तो पी फाइव प्लस वन में कौन कौन मेंबर थे, तो प्लस वन बताइए चलिए कौन था वहां पर। ये इसी तरीके से प्लस वन यहां पर आप लोगों को देखने को मिल रहा है ताकि तालिबान को टैकल किया जा सके। क्यों? क्योंकि तालिबान जो है उसके पापा है पाकिस्तान, और पाकिस्तान जैसे बोलेंगे तालिबान वैसे करेगा अकॉर्डिंग टू पाकिस्तान। अब पता चला बच्चा जवान हो गया तो पता चला कल को पापा के ही सीधे पापा के सामने उल्टा सीधा हो गया, वो एक अलग बात है, पर लेकिन फिलहाल यही मुद्दा चल रहा है। तो अभी इनकी मीटिंग होने वाली है इसी सप्ताह में। तो पाकिस्तान और चाइना जो है इसीलिए नहीं आए, वो बोले कि हम अपने आप बात करेंगे ना, क्यों फालतू में इंडिया की इमेज बढ़ानी है, इंडिया के द्वारा बुलाई गई मीटिंग में चले गए। तो ये तो वो तो ऐसे नहीं है मोहल्ले में कोई आप लोगों के कोई एम एल ए रहता है और आप लोगों के घर में जन्मदिन है और पता चला एम एल ए आ गया, ठीक है, तो लगे कि हाँ यार वाओ इसके जन्मदिन पर तो यार पॉलिटिशियन बड़े बड़े पॉलिटिशियन आ रहे हैं, और पता चला एम एल ए ने मना कर दिया तो हाँ वही है कि हाँ क्यों जाए इसके उसमें, ठीक है, तो वही वाली बात हो गई।
तो नॉर्मलाइजेशन करने की कोशिश की जा रही है टाई की तालिबान के साथ में इंडिया के द्वारा। तो हम लोग पूरे एफर्ट लगा रहे हैं कि कैसे जो है हमारे रिलेशनशिप जो है वो आगे बढ़े। तो इंगेजमेंट चाहते हैं हम लोग तालिबान के साथ में, पर लेकिन वही उस तरीके से कि इज्जत बची रहे, ठीक है। तो मनमोहन सिंह जी वाली बात थी कि इज्जत बनी रहे दोनों की, ठीक है। तो अभी बात करें क्या क्या चीजें हैं, तो एक साइड में यहाँ पर देखने को मिलेगा हम लोग अभी पब्लिकली दो बार बात कर चुके हैं, ठीक है, जिससे हमारी इमेज थोड़ी चेंज हो गई है कि हाँ इन दोनों को दोनों जो बेसिकली रिलेशनशिप में आने के मूड में है, यानी कि इंडिया और तालिबान जो है बातें कर चुके हैं। पहले हम लोग बिल्कुल बात नहीं करते थे, हम लोग हमेशा बोलते थे कि तालिबान अच्छा इंसान नहीं है, ठीक है। फिर क्या किया, अब यहाँ पर थोड़ी सी सोलिडारिटी यानी कि एकजुटता देखने को मिल रही है। और इसी के साथ में ये तो हम लोग एक साथ में लेके चल रहे हैं, पर एक साइड में ऐसा भी हम लोग बिल्कुल पब्लिकली ऐसा भी नहीं कि बिल्कुल सारी चीजें अलाउ कर रहे हैं। वीजा जो लेना चाहते थे उनको हम लोगों ने मना भी कर दिया, ठीक है। तो ऐसा नहीं है सारी बातें हम लोग मान रहे हैं, तो हम लोग हिसाब से काम कर रहे हैं। इसी के साथ में यहाँ पर बात करें कि अब तक हम लोगों ने अफगानिस्तान में जब से तालिबान आए कोई भी मॉनेटरी पैसा देने की बात नहीं की गई। इवन वो इंसान जो कि हाथ में कटोरा लिए खड़ा रहता है हर टाइम, पाकिस्तान के जो प्राइम मिनिस्टर हैं, उस इंसान ने भी बोला कि तालिबान को पैसा देगा। तो तालिबान कह रहा है पहले अपना ही पहले <laughs> अपना ही पेट भर लो, बाद में मुझे दे देना। तो वो एक अलग बात है। अभी अगर बात करें, प्लान ये है कि कैसे रोड कनेक्टिविटी और ये सारी चीजें हम लोग लेकर चलने वाले हैं, क्योंकि हाथ उठा दिए हैं अभी बेसिकली आप लोगों को पता है कि हाँ सारी चीजें हाथ उठा दी हैं। पाकिस्तान ने बोला कि रास्ता बिल्कुल नहीं देंगे चाहे कुछ भी हो जाए, ठीक है। तो एक अलग मुद्दा है, तो इसलिए हम कुछ कुछ सोच रहे हैं। अगर बात करें इंडिया की डिजायर क्या है, तो डिस्कशन जो होना चाहिए खासकर अफगानिस्तान के ऊपर, तो उसको सबसे पहले तो हम लोग को अपना एक माइंड क्लियर रखना चाहिए कि कैसे हम लोग को डिस्कशन को लेकर चलना है और किस तरीके से हम लोग को एक पैटर्न समझना है आज की डेट में, ठीक है। तो यानी कि रीजनल लीडर जो है उनको कैसे लेकर चलना है, ठीक है, एक प्रॉपर गोल होना चाहिए किस तरीके चीजों को लेकर चलना है। गवर्नमेंट जो होना चाहिए उसको डिफाइन करना चाहिए क्लैरिटी के साथ में कि क्या क्या चीजें होनी चाहिए, ऐसा नहीं कि बस कुछ भी बोले जा रहे हैं। तो एक प्रॉपर प्लान के साथ में चल रहे हैं, यानी कि पहले सिलेबस देखो, पुराने क्वेश्चन पेपर देखो, उसके बाद में देखो कि हमारा लेवल कहां पर है, उसके बाद में देखो कि अब कैसे चलना है। तो अफगानिस्तान को कैसे लेकर चलना है, तो सारे जो भी डिफरेंसेज हैं, जो भी दिक्कतें चल रही हैं, उनको साइड में रखो और सबको साथ में लेकर चलो और अफगानिस्तान के अंदर भी डेमोक्रेटिकली इलेक्टेड गवर्नमेंट को लेकर आओ। तो ये मुद्दा है। अगर ऐसा नहीं होता है तो कल को चलकर बहुत बड़ी दिक्कतें देखने को मिल सकती हैं। पता चला लोग खुश नहीं है, पता चला लोग प्रोटेस्ट कर रहे हैं दबाकर, लोग भूखे मर रहे हैं, एजुकेशन सिस्टम बर्बाद हो गया, लोगों को जॉब नहीं मिल रही है, इन्फ्लेशन इतना हो गया, बहुत महंगाई होगी, तो क्या होगा। तो इसलिए बोला गया था कि यहां पर civil war is certainly a path that can be visualise if Afghanistan continue on this trajectory in, अगर इसी ट्रेजेक्टरी में अफगानिस्तान चलता रहता है, इसी पाथ पर अफगानिस्तान चलता रहता है, तो आगे चलकर भाई साहब गृह युद्ध होने के चांसेस हो सकते हैं। तो ये बातें यहां पर बोली जा रही हैं। तो कैसा लगा ये डिस्कशन जरूर बताना। कोई भी कंफ्यूजन हो तो नीचे कमेंट बॉक्स ओपन है, बिल्कुल खुलेआम आप लोग अपनी भावनाएं लिख सकते हैं, पर हाँ थोड़ी सी सभ्य भाषा यूज करिएगा, जैसे आप लोग एक एक नागरिक है ना, एक अच्छे नागरिक, पढ़े लिखे सिटीजन ऑफ इंडिया है। ओके, तो ये थी यहाँ पर बातें।
जब मैं पी पी टी बना रहा था तो मुझे गूजबम्स आ रहे थे। मैंने कहा वाह यार, ऐसी ऐसी भी चीजें होती हैं, मतलब एक तरीके से मुझे मजा आ रहा था। मैंने कहा पढ़ाऊंगा इसको तब मजा आएगा और ज्यादा। तो यहाँ पर ये जो आर्टिकल लिखा गया है ये बेसिकली मतलब ये जो पर्टिकुलर डिस्कशन आप लोगों का होगा बड़ा ही प्यारा होगा, बहुत सारी चीजें आप लोगों को जानने को मिलेगी। पहले बात करते हैं, आप में से आप लोगों ने कईयों ने सुना होगा कि एक मोटरसाइकिल है उसके साथ में हेलमेट और जो ग्लव्स है वो फ्री आ रहे हैं, ठीक है। पर लेकिन सोचो कोई आप लोगों को बोले कि बेसिकली हेलमेट है और उसके साथ में मोटरसाइकिल फ्री आ रही है तो कैसा लगेगा। पर लेकिन जो हेलमेट का प्राइस है ना वो है पिछहत्तर हजार रुपए, ठीक है। तो कैसा लगेगा आप लोगों को सुनने में? <laughs> तो कुछ ऐसा ही माहौल अभी आप लोगों को देखने को मिलेगा जैसे जैसे आर्टिकल में हम लोग आगे बढ़ेंगे डिस्कशन में, ठीक है। सबसे पहले अभी आप लोगों ने देखा दिवाली पर आप लोगों को एक गिफ्ट मिला, उसमें क्या किया, पांच पांच रुपए पेट्रोल पर घट गए और दस रुपए जो है वो डीजल पर घट गए। तो सेंट्रल गवर्नमेंट ने दिवाली का ये बेसिकली एक तोहफा दिया। अब ये तोहफा कैसे दिया वो तो मैं अभी आप लोगों को समझाऊंगा, पर लेकिन मुद्दा क्या है वो समझिए आप लोग। आज की डेट में अगर आप लोगों से बोले कि जो तेल है उसके ऊपर क्या क्या टैक्स लगाए जाते हैं, तो इंपॉर्टेंट मुद्दा जरूर याद रखना, सेंटर जो होता है वो एक्साइज ड्यूटी लगाता है और स्टेट जो होता है वो वैट लगाता है। तो इसीलिए सेंटर ने जो एक्साइज ड्यूटी लगा दी वो सारे राज्यों पर इक्वल लगेगी, यानी कि चाहे हमारी कंट्री में जो अट्ठाईस राज्य हैं चाहे आठ यूनियन टेरिटरी हैं, तो सब में इक्वल प्राइस होगा अगर सेंटर की माने, ठीक है, क्योंकि उसने तो सबके ऊपर सेम ड्यूटी लगा रखी है चाहे वो कोई सा भी राज्य क्यों ना हो। पर लेकिन प्राइस डिफरेंट फिर भी क्यों होते हैं, अलग अलग स्टेट में जाएंगे तो अलग अलग प्राइस क्यों देखने को मिलते हैं। कहीं पर प्राइस, कहीं पर तेल का भाव है एक सौ बीस रुपए लीटर, कहीं पर है ये बेसिकली नब्बे रुपए लीटर, तो फर्क क्यों देखने को मिलता है? तो वो फर्क यहाँ पर आता है बेसिकली वैट की वजह से, जिसको बोलते हैं वैल्यू एडेड टैक्स। तो ये अलग अलग राज्य अपने अपने हिसाब से लगाते हैं। ये तीन ऐसी चीजें हैं अगर आज के डेट में आप लोग बात करें जो कि अभी वैट के, जो कि अभी जी एस टी के दायरे में नहीं आ रही है, वो भी वो भी आप लोग को आगे डिस्कशन में जानने को मिलेगी। अभी यहां पर मुद्दा आप लोग समझिए, आर्टिकल को लेकर राइटर जो है वो इस तरीके से क्यों लिख रहे हैं। तो यहां पर अगर कोई आप लोगों से सेंटर स्टेट रिलेशन के बारे में पूछ ले तो भी अच्छा आर्टिकल आप लोगों को देखने को मिलेगा। फेडरल सिस्टम क्या होता है जिसको बोलते हैं संघवाद का ढांचा, उसके बारे में पूछ ले तो भी आर्टिकल अच्छा देखने को मिलेगा। देखिए नॉर्मली अगर बात करें हमारी कंट्री में एक संवैधानिक पोस्ट है जिसको आप लोग बोलते हैं finance commission. Finance commission of India जो है वो कौन से आर्टिकल से आता है निकलकर, वो आर्टिकल दो सौ अस्सी से आता है। वो ये बोलता है फाइनेंस कमीशन कि यार जो भी टैक्स आप लोगों ने इकट्ठा किया है ना वो टैक्स आप लोगों को डिस्ट्रीब्यूट करना है, बांटना है सेंट्रल स्टेट के बीच में। पर लेकिन सोचिए कि वो टैक्स ऐसा हो कि जो बांटने लायक ही ना हो तो कैसा रहेगा। अब इसका क्या मतलब है आप लोग सुनिएगा अब आगे, ठीक है। यहां से अब हमारी पिक्चर स्टार्ट होती है। संविधान के हिसाब से मोने तो यहां पर संविधान क्या बोलते हैं कि आप लोग जो है वो सेस जो है वो बेसिकली एक तरीके से देखिए होता क्या है, पहले आप लोग इस सेस को समझिए। सेस और सरचार्ज आप लोगों को देखने को मिलते हैं, टैक्स के ऊपर टैक्स लगाए जाते हैं। मान लीजिए आप लोग कल को चलकर एक टैक्स पे कर रहे हैं जो कि सौ रुपए का टैक्स है, तो सौ रुपए के टैक्स पर अगर सेस लगा दिया तो सेस का मतलब यह है कि मान लीजिए एजुकेशन सेस लगा दिया दो रुपए, यानी कि दो परसेंट, तो यानी कि सौ रुपए तो टैक्स दे ही रहे हैं, दो रुपए और देंगे आप लोग एजुकेशन सेस। एक यहां पर और लगा दिया, एक रुपए लगा दिया इन्वायरमेंट सेस, तो यहां पर एक रुपया और देंगे इन्वायरमेंट सेस, तो आप लोग अब यहां पर टोटल मिलाकर एक सौ तीन रुपए देने वाले हैं, ठीक है। पर इंपॉर्टेंट मुद्दा क्या है ये ध्यान से सुनिएगा।
अगर दो रुपए एजुकेशन के लिए दिए गए तो भाई साहब ये एजुकेशन वाली गुल्लक में ही डालने हैं। वो नहीं मूवी देखी सलमान खान की, ये बहन की शादी के लिए, माँ की आंखों के चश्मे के लिए, वो नहीं थी मूवी मुझसे शादी करोगे, तो वही वाली बात है। तो अगर ये माँ की आंखों के लिए है तो ये माँ की आंखों में ही यूज होंगे, अगर ये वाले बहन की शादी के लिए तो ये बहन की शादी में यूज होंगे। ऐसा नहीं है कि आप लोग क्या करेंगे कि माँ की जो आंखों वाले हैं बहन की शादी में यूज कर लो और बहन की शादी वाले हैं माँ की आंखों में यूज कर लो, ऐसा नहीं करना है, ये अलाउ नहीं किया जाता है। तो इसको बेसिकली आप लोग क्या बोलते हैं, इसको सेस बोलते हैं, ठीक है। सरचार्ज क्या होता है, वो भी इसके ऊपर टैक्स ऑन टैक्स होता है, पर लेकिन वो आप लोग कहीं भी यूज कर सकते हैं। पर हाँ, ये इंपॉर्टेंट मुद्दा जो है अब जो बताने जा रहा हूं ये इंपॉर्टेंट है। ये सारा का सारा जो सेस लगाया जाता है, सरचार्ज लगाया जाता है, ये स्पेशल टैक्स लगाया जाता है, ये सारा का सारा जो रहता है वो सेंट्रल गवर्नमेंट के झोली में रहता है, यानी कि इसमें से एक बूंद भी स्टेट गवर्नमेंट को नहीं मिलती है। तो इसी के चलते सारी मुद्दा यहीं से निकल कर आ रहा है। यानी कि सेंटर जो है ये जो छोटा सा टैक्स लगाना होता है ना, जिसको सेस बोलते हैं, ये सेस जो है वो इस टैक्स से भी बड़ा हो चुका है जो टैक्स लगाना चाहिए। यानी कि अब ऐसा हो चुका है दो रुपए तो ये टैक्स लग रहा है और इसके ऊपर सौ रुपए सेस लग रहा है, ऐसा सोचिए आप लोग। तो इन्होंने क्या किया, इनकी दोनों की पोजीशन चेंज कर दी है। इससे फायदा क्या हो गया कि ये तो टैक्स जो लगता था ये तो शेयर करना पड़ता था सेंट्रल गवर्नमेंट को स्टेट गवर्नमेंट के साथ में, कि सौ रुपए में से क्या करना है कि इकतालीस परसेंट शेयर करना है फिफ्टींथ फाइनेंस कमीशन के हिसाब से। यानी कि जो पंद्रहवां फाइनेंस कमीशन अभी आया है वो ये बोलता है कि इकतालीस परसेंट शेयर करना है, तो सौ रुपए में से इकतालीस परसेंट इनको स्टेट को देना पड़ेगा। अब सोचिए यहां पर अगर सौ की जगह इन्हें दो रुपए अगर ये ओनली टैक्स लगा रहे हैं ये वाला, और सौ रुपए सेस लगा रहे हैं, तो ये तो इनको शेयर ही नहीं करना है। अब दो रुपए में से इकतालीस परसेंट इनको देना पड़ेगा, अब दे लो कितना देना है। <laughs> तो ये वाला खेला खेल रही है हमारी कंट्री की सेंट्रल गवर्नमेंट, जो राइटर यहां पर बोलना चाह रहे हैं, ठीक है। तो यानी कहने का मतलब यहां पर यह कि इस वाले खेल को लेकर जो है बेसिकली दिक्कतें चल रही हैं, तो उसके बारे में ये पूरा बेसिकली बात की जा रही है। तो टैक्स जो है अभी ये बोला जा रहा है कि जो सेस वगैरह लगाया जा रहा है, सरचार्ज जो लगाया जा रहा है, ये एक तरीके से जो बेसिक टैक्स से भी ज्यादा हो गया है, एक एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी सिचुएशन यहां पर बन गई है, यानी कि एक ऐसा माहौल बन गया है जो कि किसी ने सोचा भी नहीं था। तो अभी अगर इसको बात करें तो जो एक बेसिक टैक्स होता है वो बेसिकली उसका जो प्रोविजन है संविधान के अंदर, तो हमारी सेंट्रल गवर्नमेंट जो है उसका मिसयूज कर रही है, यानी कि लूप होलो को यूज कर रही है, एक तरीके से ऐसी बात बोली जा रही है। एडिशनल अलग अलग टैक्स यहां पर लगा रही है, और ये जो टैक्स लगाए जा रहे हैं ये कहीं ना कहीं जो फेडरल सिस्टम है, संघवाद का ढांचा जो है, और खासकर जो लोग हैं उनके ऊपर काफी बर्डन अभी देखने को मिल रहा है। सरचार्ज मैंने अभी बताया कि एक स्मॉल छोटा सा, एक चुनुक सा, चुनुक सा ना छुटुक सा, तो छुटुक सा चार्ज लगाया जाता है टैक्स के ऊपर, यानी कि सौ रुपए के ऊपर दो रुपए लगा दिया, पर लेकिन कर क्या रहे हैं, ये उल्टा काम कर दिया। अब बोला ये जा रहा है कि अगर इस तरीके से आप लोग लेकर चलते हैं कि जो टैक्स है वो तो छोटा सा है और सरचार्ज और जो सेस है वो आप लोगों का सात से आठ गुना हो गया है, तो क्या ये एक तरीके से सही है? ये तो संविधान का उल्लंघन हो गया ना। संविधान में अगर आप लोग जाएंगे तो संविधान इसको बोलता इस तरीके से बोलता ही नहीं है, यानी कि जो एक्साइज जो बेसिक जो बेसिक एक्साइज ड्यूटी है वो एक रुपया चालीस पैसे है, बाकी का सारा यानी कि यहां पर अगर एक्साइज ड्यूटी के बारे में बात करें तो एक रुपया चालीस पैसे लगनी चाहिए यहां पर अगर एक्साइज ड्यूटी के बारे में बात करें, पर लेकिन बत्तीस रुपए यहां पर लग रहे हैं, तो इसका मतलब सारे एक्स्ट्रा लग रहे हैं, ठीक है, वो लग रहे हैं जो कि बांटे नहीं है, जो कि सेंटर के पास में ही रहने हैं। तो सेंटर तो बे बेइंतहा पैसा कमा रहे हैं यहां से अगर देखा जाए तो। <coughs> तो उसी के चलते आप लोग अभी जानने को मिलेगा जो चीजें मुझे इंटरेस्टिंग लगी जिनको आप लोग समझोगे। तो यहाँ पर काफी ज्यादा पैसा जा रहा है और सारा पैसा कहाँ जा रहा है, स्टेट के पास में नहीं जा रहा है, सारा पैसा सेंटर के पास में जा रहा है। ओनली वन पॉइंट फोर जो यहाँ पर ये लग रहा है जो कि एक्साइज ड्यूटी है वो ओनली स्टेट के साथ में शेयर किया जाएगा। जबकि आर्टिकल दो सौ इकहत्तर संविधान में ये बोलता है कि आर्टिकल देखिए दो सौ उनहत्तर के हिसाब से और दो सौ सत्तर के हिसाब से, यानी कि दो सौ उनहत्तर के हिसाब से और दो सौ सत्तर के हिसाब से आप लोग क्या कर सकते हैं। आप लोग ठीक है, आप लोग कोई भी टैक्स लगाना है तो इस तरीके का लगाना है जो कि कंसोलिडेटेड फंड ऑफ इंडिया में जाए। क्यों? क्योंकि consolidated of fund of India में जाएगा तो वो टैक्स जो होगा वो सेंटर और स्टेट के बीच में बेसिकली शेयर किया जाएगा। पर लेकिन सेंट्रल गवर्नमेंट क्या कर रही है, ऐसा टैक्स लगा ही नहीं रही है, वो इसको अपने पास रखने के मोड में है। तो इसकी वजह से चीजें क्या हो रही है, वो दिक्कतें देखने को मिल रही है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है, कई बार पूछे पूछा जा चुका है और मैं आप लोगों को बता भी चुका हूं। आप लोगों को ये बताना है कंसोलिडेटेड फंड ऑफ इंडिया जो है वो किस आर्टिकल के अंदर में आता है, कई बार आप लोगों से डिस्कस कर चुका हूं, तो बताइए जरा इसके बारे में, ठीक है। आगे चलते हैं, जो रिवेन्यू है आज की डेट में उसको थोड़ा समझते हैं, यहां से आप लोगों को बहुत मजा आएगा सुनने में। अभी अगर बात करें यहां पर तीन लाख बहत्तर बेसिकली यहां पर बोला गया three point seven two lakh crore, यानी कि यहां पर अगर बात करें तो ये जो बेसिकली पैसा है सारा तीन लाख बहत्तर basically three point seven two lakh crore जो पैसा है यहाँ पर ये, इसके बारे में अगर बात करें तो यहाँ पर टोटल टैक्स कलेक्ट किया गया सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा, ठीक है। तो सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा जो पैसा कलेक्ट किया गया, ये मैं नहीं बोल रहा हूं, ये खुद यहाँ पर गवर्नमेंट बोल रही है, जो petroleum planning and analysis cell है उसके द्वारा ये बातें बताई गई है। तो ये डेटा पब्लिश किया गया। तो इसमें से जो यहाँ पर ये लगभग चार लाख करोड़ जो पैसा है, इसमें से ओनली स्टेट को जो जाने वाला है वो जाएगा अट्ठारह हजार करोड़। तो बेसिक एक्साइज ड्यूटी इसमें से ओनली अट्ठारह हजार करोड़ है, आप लोग ये समझिए। और इस अट्ठारह हजार करोड़ में से अगर बात करें टू पॉइंट थ्री लाख करोड़ जो है वो सेस है। सोचिए, मैंने बोला था ना कि वन पॉइंट समथिंग जो है वो सेस हो गया, जबकि उल्टा होना चाहिए था। और वन पॉइंट टू लाख करोड़ आप लोगों को स्पेशल एडिशनल एक्साइज ड्यूटी देखने को मिलेगी। तो इसका मतलब यह कि सारा पैसा जो रहने वाला है वो सेंट्रल गवर्नमेंट के पास में रहेगा, यानी कि तीन दशमलव सात दो लाख करोड़ जो पैसा है उसमें से अट्ठारह हजार करोड़ जो है वो बेसिकली सेंटर और स्टेट के बीच में शेयर होगा। यहां पर ध्यान से सुनिएगा, कंफ्यूज मत हो जाना। यहां पर ये जो अट्ठारह हजार करोड़ है ये बेसिकली इसका इकतालीस प्रतिशत जाएगा स्टेट के पास में, यानी कि इस अट्ठारह हजार करोड़ को भी पूरा नहीं जाएगा स्टेट के पास में, इसमें से भी इकतालीस प्रतिशत जाएगा और पूरा पचानवे परसेंट जो रह गया वो कहां रह गया, वो रह गया सेंट्रल गवर्नमेंट के पास में, यानी कि स्टेट गवर्नमेंट जो है वो बूंद बूंद के लिए तरस रहा है। ऐसी हालत आप लोगों को यहां पर देखने को मिलेगी। तो ये सोचने वाला मुद्दा हो गया कि नहीं हो गया यहां पर, यानी कि सारा पैसा जो है वो कौन बैठ गया, वो सेंट्रल गवर्नमेंट लेकर बैठ गई यहां पर। अब सबसे बड़ा मुद्दा क्या हो गया कि अरे तो संघवाद के ढांचे के गलत है। अब यहां पर बात करें, जब ये जी एस टी का मुद्दा लेकर आ रहे थे, जिसको आप लोग गुड्स एंड सर्विस टैक्स बोलते हैं, उस टाइम पर इन्होंने सारे स्टेट को बेसिकली लुभाया, देखो यार जी एस टी आ गया ना बहुत ज्यादा फायदा होने वाला है, जी एस टी आएगा ना तुम्हारे हाथ में पावर रहेगी सेंट्रल लेवल के टैक्स को टैकल टैकल करने के लिए, सारे राज्य एक साथ मिलकर काम करेंगे ना तो उस टाइम पर बहुत ज्यादा फायदा होगा। बेचारे कुछ राज्य तो ऐसे थे जो कि ऑलरेडी बी जे पी के अंडर में ही थे, ठीक है, तो उनको तो जबरदस्ती मानना पड़ गया। कुछ राज्य ऐसे थे जिनको लग रहा था कि यार जब सब मान ही रहे तो हम भी मान लेते हैं। तो ओनली तीन चीजें बाहर रह गई, एक तो पेट्रोल, दूसरा डीजल और तीसरा है शराब। पियो और मजे लो और कूदते रहो, यानी कि स्टेट को ये बोला दारू पियो और अपना मजे करो। तो ये जो बेसिकली बात ये की जा रही है, अगर आज की डेट में बात करें तो जब ये जी एस टी लाए तो सेंट्रल गवर्नमेंट ने बोला था स्टेट को कुछ भी नुकसान होगा तो हम भरपाई करेंगे, पर लेकिन ये बाद में नाट गए, बाद में इन्होंने मना कर दिया, तो ये बिल्कुल गलत बात हो गई। तो एक तरीके से यहाँ पर जो टैक्स का रिवेन्यू है आज की डेट में अगर बात करें जिस तरीके से शेयर किया जा रहा है, तो बोला जा रहा है कि एक काफी घिनौना प्रयोग किया जा रहा है फेडरलिज्म का, संघवाद के ढांचे को बहुत गलत तरीके से लेकर चला जा रहा है। तो सारी जो स्टेट गवर्नमेंट है उनको मिलकर आना चाहिए एक दूसरे के साथ में। तो ये यहाँ पर इनके द्वारा जो ये पर्टिकुलर पोर्शन था इसमें तो पेट्रोल डीजल की बात की गई, ठीक है। अब कुछ रिलेवेंट क्वेश्चन के बारे में बोला जाए, अभी सेंटर के पास में लाखों करोड़ रुपए आ गए यहाँ पर, ठीक है, और अभी आप लोगों को पता है सेस लगाकर सारा पैसा अपनी झोली में रख लिया, तो इसका मनी का पैसा जा कहाँ रहा है, ये पैसा इसका फायदा किसको हो रहा है, इसके जो सेंटर स्टेट को तो मिल नहीं रहा है, फिर भी क्राइसिस देखने को मिला, पेंडेमिक आ गया, कोरोना वायरस आ गया, तो रियलिटी में पैसा जा कहाँ रहा है। अगर इस आर्टिकल के बारे में बात करें तो ये केरला से निकल कर आते हैं आर्टिकल लिखने वाले, केरला के फाइनेंस मिनिस्टर हैं। इनके द्वारा ये बोला गया कि अगर आज के डेट में आप लोग बात करें तो फाइनेंशियल जो असिस्टेंस है यहाँ पर उसके बारे में अगर आप लोग बात करिए जो बोला देना चाहिए था यहाँ पर, तो केरला गवर्नमेंट के अंदर में बहुत सारे लोगों को आज के डेट में फायदा पहुंचा रहे हैं, किसी को खाना दे रहे हैं, किसी को बेसिकली कुछ और फायदा दे रहे हैं। तो कोविड नाइनटीन के चलते जो दिक्कतें हैं सारे राज्य रो रहे थे, भाई साहब हमको पैसा दे दो पैसा दे दो, पर आप लोगों ने किसी भी राज्य को ढंग से पैसा नहीं दिया। इवन यहां तक भी बोल दिया कि RBI के पास में जाओ, RBI तुमको पैसा देगा, उससे जाकर उधार ले लो और फिर उसका पे करते रहना, ठीक है। तो यानी कि जीएसटी का एक तरीके से बिल्कुल धोखा दे दिया जीएसटी के नाम पर, जो बातें आप लोगों ने बोली थी। अब इंपॉर्टेंट मुद्दा तो ये है कि रिवेन्यू न्यूट्रल रेट, ऐसा बोला था जब जीएसटी आया था कि एक रिवेन्यू न्यूट्रल रेट रखेंगे भाई साहब, हम लोग तुम्हारी भरपाई करेंगे जो भी दिक्कत होगी। पर लेकिन सोलह परसेंट अगर बोला जाए जब जीएसटी इंप्लीमेंट किया गया था तो यहां पर एवरेज एक तरीके से जो टैक्स लगता था गुड्स पर वो सोलह लगता था, अब घटकर वो कितना हो गया, ग्यारह पॉइंट थ्री हो गया। पर लेकिन इसका फायदा जनता को भी नहीं पहुंच रहा है। जनता को क्यों नहीं पहुंच रहा है? क्योंकि महंगाई बढ़ गई, टैक्स तो बढ़ गया पर महंगाई बढ़ गई। पहले जो सामान आता था पंद्रह रुपए का, अब वही सामान बीस रुपए का मिल रहा है आप लोगों को, तो महंगाई बढ़ गई तो लोगों को तो फिर भी फायदा नहीं हुआ। तो इस तरीके से यहां पर पहले जीएसटी से जो फायदा राज्य को मिलता था वो अब यहां पर नहीं मिल पा रहा है। तो अगर डिटेल एनालिसिस इसका किया जाए तो यहां पर काफी ज्यादा दिक्कतें देखने को मिल रही है। पैसा ना तो जा रहा है सेंटर, ना तो जा रहा है राज्य के हाथ में और ना ही जा रहा है लोगों के हाथ में। तो सारा पैसा कौन बैठा बैठा है? तो सारा पैसा दाबे बैठा है सेंट्रल गवर्नमेंट। तो सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा क्या किया गया, अभी नेशनल मोनेटाइजेशन प्लान लाया। ये देखिए आप लोगों को मजा आएगा सुनकर, ये नेशनल मोनेटाइजेशन प्लान। तो नेशनल मोनेटाइजेशन जब प्लान लाया गया सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा, तो उसके द्वारा क्या किया जा रहा है इस नेशनल मोनेटाइजेशन प्लान के अंदर, इनके द्वारा जो भी हमारी कंट्री में रोड है, जो भी हमारी कंट्री में रेलवे है, जो भी हमारी कंट्री में दूसरे और संसाधन है, जो कि यहाँ पर सेंट्रल गवर्नमेंट को पैसा आता है जिससे निकल कर, तो वो सारे संसाधन जो है सेंट्रल गवर्नमेंट क्या कर रही है, प्राइवेट के हाथ में दे रही है। प्राइवेट के हाथ में क्यों दे रही है? क्योंकि प्राइवेट को किराए पर दे रही है, तो किराए पर आएंगे तो पैसा मिलेगा। तो सारा पैसा जब इकट्ठा करते हैं तो छह लाख करोड़ के करीब यहाँ पर बेसिकली गवर्नमेंट को मिलने वाला है। अगर स्टेडियम को किराए पर दे दिया, ठीक है, रेलवे लाइन को किराए पर दे दिया, एयरपोर्ट को किराए पर दे दिया, तो इससे छह लाख करोड़ इनके पास से पैसा आएगा। ये बेसिकली गवर्नमेंट खुद बोल रही है।
तो ये नेशनल मोनेटाइजेशन प्लान बोला इसको, प्राइवेट एक तरह से प्राइवेट के हाथ में देना किराए पर। ये प्राइवेटाइजेशन नहीं है कि बेचने वाली बात नहीं है, ओनली किराए पर देने की बात की जा रही है। तो बोला यह जा रहा है कि ये हमारी कंट्री की जो सोवरेनिटी है उसके ऊपर इंपैक्ट डालेगा एक तरीके से, अगर इतना लार्ज स्केल पर आप लोग चीजों को प्राइवेटाइज कर रहे हो तो। ये नियो लिबरल पॉलिसी बोली गई। अब नियो लिबरल पॉलिसी क्या होती है? नियो लिबरल पॉलिसी होती है कि सेंट्रल गवर्नमेंट या फिर स्टेट गवर्नमेंट, कोई भी गवर्नमेंट बोलो, वो क्या कर रही है, वो अपना कंट्रोल जो है उसको डीरेगुलेट कर रही है, यानी कि एक तरीके से अपना कंट्रोल कम कर रही है और प्राइवेट के हाथ में दे रही है सारा सामान कि भाई साहब आप लोग अपने हिसाब से इसको रेगुलेट कर लो, और अपना इन्फ्लुएंस बेसिकली कम कर रही है। तो इससे बेसिकली यहां पर एक तरीके से ऊपर से मॉनिटर करने वाली बात हो गई। अब सारा काम जो है वो प्राइवेट देखेगा। और ये जो काम था हमारे देश में, ये जब हमारी कंट्री में liberalisation, privatisation, globalisation, L P G जब रिफॉर्म आए थे तो उस टाइम पर देखने को मिला था। एक वीडियो बनाई थी मैंने काफी डिटेल में, देखेगा मजा आ जाएगा आप लोगों को सुनकर। जब मैंने इलेवंथ की एन सी ई आर टी पढ़ाई थी ना आप लोगों को इकोनॉमी की, तो उसके टाइम पर एक चैप्टर था यहाँ पर इसके ऊपर, ठीक है। तो उस टाइम पर मैंने एल पी जी रिफॉर्म पढ़ाया था। तो एल पी जी रिफॉर्म आप लोग सर्च कर लीजिएगा बाय वीर, तो आप लोगों को वो देखकर मजा आ जाएगा। कोई भी कंफ्यूजन हो, खासकर जिसने अभी पढ़ाई स्टार्ट की है वो जरूर देखेगा, ठीक है। तो यहाँ पर प्रॉफिटेबल नवरत्न जो कंपनी है, नेशनल हाईवे, रेलवे स्टेशन, ये भी आज के डेट में लोगों के हाथ में दिए जा रहे हैं। तो ये काफी गलत चीजें यहाँ पर देखने को मिल रही है जिसके ऊपर काम करना चाहिए। अगर मुद्दा बात करें तो जो बेनिफिशरी है यहाँ पर, ये जो आज की डेट में आप लोग इतने सारी चीजें जो है प्राइवेट के हाथ में देने वाले हो, तो इससे किसको फायदा होगा? इससे बेसिकली कॉर्पोरेट हाउस को फायदा होगा, बड़े बड़े बिजनेसमैन को फायदा होगा। छह लाख करोड़ आप लोग बोल रहे हैं यहां से कमाने वाले हैं। आप लोग ऑलरेडी यहां पर कॉर्पोरेट लोन जो है वो इतना बेसिकली माफ कर चुके हैं, जिसका प्राइस बैठता है कि आठ क्या बेसिकली पौने नौ लाख करोड़ हम लोग ऑलरेडी जो हमारे बिजनेसमैन है उनको छूट दे चुके हैं। सोचिए पौने नौ लाख करोड़ हम लोग छूट दे चुके हैं आज की डेट में जो बिजनेसमैन है। अब यहां पर ये बैंक का लोन ले रखा था, अब वो नॉन परफॉर्मिंग एसेट बनेगा, तो वो एन पी ए जो बनेगा उसको भी रिकवर करने के लिए जो बैड बैंक बनाए गए ना, वो भी कॉर्पोरेट हाउस ही बना रहे हैं, वो भी यहां पर बेसिकली काम को लेकर चलेंगे। यानी कि बेसिकली बोला यह गया है कि आज की डेट में लोगों को तो छूट दी नहीं जा रही है कोविड नाइनटीन के साथ में, उनको तो ढंग से सपोर्ट प्रोवाइड कराया नहीं जा रहा है। बिजनेस हाउस का नौ लाख करोड़ के करीब यहां पर पैसा माफ कर दिया और राज्य चिल्ला रहे हैं कि लोगों को रोटी देनी है, लोगों को दाल पानी देनी है, आप लोग पैसा दे दो, पर लेकिन सेंटर के द्वारा दिया नहीं गया। तो सेंटर जो है बोला जा रहा है कि एक्सप्लोइट कर रहा है लोगों को पेंडेमिक के ड्यूरेशन में। तो पेट्रोल और डीजल के ऊपर दुनिया भर का टैक्स लगा दिया, ठीक है। लोग त्राहिमाम कर रहे हैं कि भाई साहब पैसा नहीं है, जॉब नहीं है, ऑलरेडी जॉब चली गई है, घर में कमाने वाला नहीं है, पर सेंटर ये कह रहा है कि हमारे पास पैसे की कमी नहीं है। पैसे की कमी है नहीं आपके पास में, और नौ लाख करोड़ आप लोगों ने जो कॉर्पोरेट हाउसेज है उनके छूट कर दिए, स्टेट को पैसा आप लोग दे नहीं रहे हैं, तो इसको लेकर काफी चिंता जाया की जा रही है यहां पर। अगर आगे बात करें पेंडेमिक के टाइम पर आप लोगों को पता है कि आज के डेट में कॉर्पोरेट जो कंपनी है उनको बहुत फायदा देखने को मिला। कुछ तो ऐसे हो गए जो जो है कि बिलियनर बन गए इसी टाइम पर। तो ये चीजें रुकनी चाहिए एक तरीके से कि प्राइवेट के हाथ में सारी चीजें देने की कोशिश की जा रही है आज के डेट में लोगों के हाथ में से छीन छीन कर। तो ये है मुद्दा। तो इसके चलते यहां पर बोला यह गया है कि सारी अपोजिशन पार्टी है अब उनको साथ में आना चाहिए। मुझे तो ये लग रहा था ये आर्टिकल बेसिकली जब मैं पढ़ रहा था मुझे लगा कि अपोजिशन वालों को तो ये आर्टिकल ढंग से पढ़ना चाहिए, ठीक है, क्योंकि उनके पास में आज के डेट में मुद्दे ही नहीं देखने को मिलते हैं, गवर्नमेंट जो उनके ऊपर हावी हो जाती है जरा सी देर में। तो अपोजिशन पार्टी को भी एनालिसिस करना चाहिए कहाँ गलती है, क्योंकि बेसिकली काम यही है कि जहां पर गवर्नमेंट कोई अच्छा काम करे वहां पर उसको सपोर्ट करे, पर जहां पर गवर्नमेंट अच्छा काम नहीं करती वहां पर उसको अपोज करे। तो इस तरीके से चीजों को लेकर चलना चाहिए, पर लेकिन ऐसा मुद्दा दिखता ही नहीं है, एक अलग ही माहौल रहता है, ठीक है। चलिए जो भी है देखते हैं कब तक चीजें सुधरती हैं। ओके, आगे यहाँ पर जो एक आर्टिकल है इसमें बेसिकली जो बात की जा रही है, ये बात की जा रही है यहाँ पर तमिलनाडु में काफी ज्यादा बारिश अभी देखने को मिलती है। तमिलनाडु में जब भी बारिश होती है ये होती है बेसिकली किसकी साइड से, तो नॉर्थ ईस्ट मानसून यहाँ पर निकल कर आता है। हमारी कंट्री में मैक्सिमम अस्सी प्रतिशत से ज्यादा जो बारिश होती है ना वो होती है साउथ वेस्ट मानसून से। तो साउथ वेस्ट मानसून आता है तो पूरे देश के अंदर बारिश करके जाता है। पर लेकिन स्पेशली अगर तमिलनाडु के अंदर कोई आप लोगों से पूछने लगे तो याद रखिएगा मेनली तमिलनाडु के अंदर जो काफी बारिश होती है वो होती है नॉर्थ ईस्ट मानसून से। तो यहाँ पर लगभग पचास प्रतिशत के करीब जो बारिश होती है वो इससे होती है। तो इसके चलते चेन्नई में कई बार आप लोगों को बाढ़ भी देखने को मिलती है, वो भी सर्दियों में, जो अभी देखने को मिल रहा है। तो आठ डिस्ट्रिक्ट के अंदर अभी रेड अलर्ट इशू कर दिया गया है। काफी लार्ज स्केल पर यहाँ पर बारिश हो रही है कॉन्टिन्यूसली, यहाँ पर लोग जो है वो टेंशन में आ जाते हैं, खासकर जब बाढ़ हो जाती है यहाँ पर। तो ये सिचुएशन अभी तमिलनाडु के अंदर में है। तो ये बेसिकली समझाने की कोशिश की जा रही है कि देखिए आप लोगों को पता है, ये तो बिल्कुल ऐसा ही हो गया कि आप लोगों को पता है कि डेली एक्सरसाइज करने से आप लोगों की बॉडी का जो है वो फैट कम हो जाएगा। डेली पानी अगर प्रॉपर वे में पियोगे तो आप लोगों की बॉडी को काफी फायदा देखने को मिलेगा। प्रॉपर वे में अगर आप बैलेंस डाइट लोगे तो आप लोगों को फायदा होगा। ये डेली आप लोग करना है, अगर नहीं करते हैं तो सारी इसकी उल्टी कंडीशन देखने को मिलती है, पर आप लोग फिर भी नहीं करते हैं। आप लोगों को पता है ये सारी काम आप लोग कर रहे हैं, यानी कि हर साल आप लोगों को पता है ये बारिश होगी, हर साल आप लोगों को पता है बाढ़ आएगी, हर साल आप लोगों को पता है लोगों को दिक्कत होगी, उसके बाद भी आप लोग साल आने पर चिल्लाते रहते हैं। तो ये तो बदतमीजी हो गई ना एक तरीके से। तो बेसिकली मुद्दा ये है कि इस बदतमीजी को सुधारो, जो जो मुद्दे हैं उनके ऊपर काम करो और इन प्रॉब्लम को साइड में करो, ठीक है। तो ये बातें यहां पर समझाने की कोशिश की जा रही है। ओके, ये वाला जो आर्टिकल है ये आर्टिकल बेसिकली डीमोनेटाइजेशन के ऊपर यहां पर बात कर रहा है। तो डीमोनेटाइजेशन के ऊपर अगर बात करें तो आप लोगों को पता है कि आठ नवंबर दो हज़ार सोलह में डीमोनेटाइजेशन आप लोगों को देखने को मिला था, ठीक है। तो कई सारे इंपॉर्टेंट मुद्दे यहां पर बताए जा रहे हैं। वैसे तो मैं पूरा ओवरव्यू आप लोगों को देता हूं डिटेल में कि क्या क्या बातें हैं, पर इंपॉर्टेंट मुद्दा क्या है कि अभी यहां पर यह बोला जा रहा है कि डीमोनेटाइजेशन जो किया गया था ना वो ढंग से नहीं काम किया गया, यानी कि इल प्रिपेयर किया गया मूव था, यानी कि आराम से उसको करना चाहिए था, सोच समझकर ढंग से चीजों को लेकर चलना चाहिए था, आनन फानन में इंप्लीमेंट किया गया मूव था। उस टाइम पर उत्तर प्रदेश के इलेक्शन आ रहे थे तो उसको जीतने के लिए यहाँ पर एक स्टंट ये देखने को मिला था। इंपॉर्टेंट बात ये बोलेगी इनफॉर्मल सेक्टर जो फिलहाल अभी अगर बात करें, जैसे इनफॉर्मल सेक्टर हो गया कि छोटे छोटे लघु उद्योग आप लोगों को देखने को मिलते हैं, या फिर कोई घर में अपना कोई काम करके बैठा है, ठीक है, जैसे कि आप लोग सड़कों पर लोग घूमने वाले, रेडी लगाने वाले, ठेला लगाने वाले, ये सब चीजें। तो अगर बात करें तो इसको अभी तीन शोक देखने को मिले। तीन शोक कौन से हैं? एक तो है यहाँ पर बेसिकली जो जी एस टी को लेकर, ठीक है, सबसे पहला तो हो गया डीमोनेटाइजेशन, दूसरा हुआ जी एस टी और तीसरा हो गया अभी पेंडेमिक। तो ये तीन जो है इन्होंने इसको बेसिकली बर्बाद कर दिया है, ठीक है। तो अब जो मैं आप लोगों को आगे बताने जा रहा हूं इसको थोड़ा सा ध्यान से सुनिएगा। ये बेसिकली पूरा डीमोनेटाइजेशन का एक ओवरव्यू है जो कि आप लोगों का रिवीजन भी करा देगा, ठीक है। तो ये मैंने डिस्कस किया था, फिर से एक बार इसको देखिए, आप लोग अच्छे से चीजों को अंडरस्टैंड कर पाओगे कि हाँ क्या क्या मुद्दे हैं डीमोनेटाइजेशन के बारे में।
अभी हमारे देश में पांच साल पूरे हो गए हैं डीमोनेटाइजेशन के। इंटरेस्टिंग चीज यहाँ पर यह है, हमारे देश के साथ में एक जगह और डीमोनेटाइजेशन हुआ था, वो कंट्री थी वेनेजुला। वो वेनेजुला इतनी बर्बाद हो गई, वो आज के डेट में पनप भी नहीं पाई। हमारे देश में प्राइम मिनिस्टर मोदी साहब जो हैं वो एक अच्छे लीडर निकले, चीजों को संभाल के ले गए, पर लेकिन वेनेजुला उसको संभाल नहीं पाया क्योंकि लीडर में एक तरीके से लीडरशिप की क्वालिटी नहीं थी। देखिए जब कोई लीडर होता है ना तो उसमें कई सारी क्वालिटी आप लोगों को देखने को मिलेगी। सबसे बड़ी क्वालिटी नॉर्मली मानी जाती है, आप लोगों को देखने को मिलेगा एक इंटेलिजेंट जो लीडर होता है उसके अंदर आप लोगों को इमोशनल इंटेलिजेंस देखने को मिलेगी। इंटेलिजेंट अपनी जगह, इमोशनल इंटेलिजेंस यानी कि लोग अपनी इमोशन को टैकल करना और दूसरे की इमोशन को भी ढंग से यूटिलाइज करना एक सही डिसीजन लेने के लिए, तो ये होता है इमोशनल इंटेलिजेंस। और एक डी एम बनने के लिए इमोशनल इंटेलिजेंस काफी ज्यादा जरूरी है, तो ये आप लोगों के अंदर जरूर आना चाहिए। इमोशन में बहकर अगर डिसीजन ले लिया तो बहुत बड़ा नुकसान कई बार पहुंचा देता है। तो यहाँ पर प्राइम मिनिस्टर मोदी साहब जो है उसमें काफी ज्यादा एक निपुण इंसान आप लोग बोल सकते हैं कि सोसाइटी के समझते हैं कि लोगों को कैसे इमोशनली टैकल कर रहे हैं। तो पांच सौ हजार के नोट बंद किए, लोग जो है लंबे समय तक लाइनों में खड़े रहे, उनको पता है कि उनका टाइम बर्बाद हो रहा है, पर फिर भी उनको ये लग रहा था कि सब चीजें सही चल रही है, ठीक है। पर लेकिन हुआ क्या, बेसिकली ये लाया किस लिए गया था, बोला गया था कि काफी हिस्टोरिक ये स्टेप है जो खासकर जो पुअर सेक्शन है और मिडिल क्लास है उनके लिए अपॉर्चुनिटी के तरीके से काम करेगा। इवन एक चीज वायरल हुई कि पंद्रह पंद्रह लाख रुपए जो है वो सबके अकाउंट में पहुंचने वाले हैं। तो बहुत सारी ऐसी बातें निकल कर आई। बोला गया कि रियल इस्टेट जो प्राइस है, हायर एजुकेशन, हेल्थ केयर, ये सारी चीजें जो है ये लोगों तक पहुंचेगी और इनके प्राइस भी डाउन हो गए। काफी ज्यादा ब्लैक मनी यहाँ पर यूज होती नजर आती है। फंड जो जाते हैं यहाँ पर स्मगलिंग के लिए या कोई ऐसी टेररिस्ट जो एक्टिविटीज के लिए, वो भी यहाँ पर रुक पाएगा, ऐसी चीजें यहाँ पर नहीं हो पाएंगी। और जो ब्लैक मनी लार्ज स्केल पर और काउंटरफिट करेंसी जो है, यानी कि जो नकली नोट मार्केट में देखने को मिल रहे हैं जो पाकिस्तान की साइड से खासकर काफी ज्यादा हमारे देश में फेंके जाते हैं ये <laughs> तो उसको भी यहाँ पर हम लोग कहीं ना कहीं टैकल कर पाएंगे क्योंकि नकली करेंसी भी मार्केट से हट जाएगी। तो बोला तो इसलिए गया था, पर लेकिन जब लगा कि ये सारी चीजें नहीं हो रही हैं तो फिर इसका पैटर्न टेन करते हुए बोला गया अब किस लिए हो रहा है ये, तो ये इसलिए हो रहा है क्योंकि पेटीएम जैसी, फ्री चार्ज जैसी, मूवी जो मूवी की भी है बेसिकली डोमिनो पिज्जा, ये ऐसी यात्रा वाली, मतलब ये सारी ऐसी चीजें थी जिनका एक ह्यूज इंपैक्ट पड़ा और काफी लार्ज स्केल पर ये ऐसी चीजें थी जो सामने उभर कर आई, ठीक है। डिजिटल पेमेंट हो गया, एजुकेशन में डिजिटली पेमेंट कर रहे हैं लोग, स्विगी जोमेटो ये सारी चीजें ऑनलाइन लोग खरीद रहे हैं, ब्रेक ये बेसिकली बिग बास्केट वगैरह ये सारी चीजें। तो कहने का मतलब है ऑनलाइन सिस्टम काफी ज्यादा बढ़ गया। देखिए अभी रिसेंटली एक बहुत बड़ा ट्रांसफॉर्मेशन सोसाइटी में आप लोग को देखने को मिलेगा। एक टाइम ऐसा था कि एक टाइम पे ऐसा था कि कोई इन चीजों पर विश्वास नहीं करता था कि ऑनलाइन सामान खरीद ले यार पता नहीं कैसा सामान आएगा। इवन आप लोग खुद भी देखिए अपने आसपास मिडिल सोसाइटी में, गांव में अगर जाएंगे आज के टाइम भी अगर मैं अपनी मम्मी को बोलूं कि एक ऑनलाइन कुछ सामान मंगा लेते हैं, ठीक है, तो बोलेंगे कि पता नहीं कैसा सामान आएगा, खुद जाके लेके आते हैं। एक फील होती है ना जो सामान को खुद से टच कर कर अपनी मेहनत की कमाई का पैसा देना दुकानदार को, उसमें एक अलग ही मजा है, ठीक है। <laughs> पर लेकिन एक ऐसा सामान जो अगर आ गया पता चला आप लोगों ने चेक भी नहीं किया तो उसको थोड़ा सा अलग तरीके से देखा जाता है। पर लेकिन कई सारी ई कॉमर्स जो कंपनी है अभी यहाँ पर अमेजन, फ्लिपकार्ट, ये सारी, ये इन चीज़ों को काफ़ी अच्छे से समझ रही है और जनता की जो रिक्वायरमेंट है उनका ध्यान रखते हुए इन चीज़ों को आगे लेकर आ रही है। तो फिलहाल पहला तो हुआ डिमोनेटाइजेशन, जब यहाँ पर पचास और हज़ार के नोट बंद किए गए, और दूसरा हुआ यहाँ पर अभी कोविड नाइनटीन। इन्होंने ये ऑनलाइन बिजनेस का पैटर्न जो है वो चेंज करके रख दिया, पूरा ऑफलाइन की कमर तोड़ के रख दी। तो इसके चलते अभी फिलहाल जो है जितने भी ऑनलाइन बिजनेस निकल कर आ रहे हैं वो काफ़ी लार्ज स्केल पर फल फूल रहे हैं और उसमें एजुकेशन जो है वो काफ़ी ह्यूज एक बिजनेस की तरीके से सामने निकल कर आया है, जिसमें सारे ऑफलाइन इंस्टीट्यूशन भी आज के में ऑनलाइन अपना ला कर रख चुके हैं सारा जो सिस्टम है। पर इंपॉर्टेंट मुझे ये लगता है कि अगर आप लोग देखोगे, जो अगर उनकी फीस देखोगे, फीस में कोई चेंज उनके द्वारा मैक्सिमम नहीं किया गया। आज की डेट में वन पॉइंट फाइव लाख या फिर one point eight lakh even two two lakh तक जो फीस जो है वो यहां पर ली जा रही है। तो ये देखने को मिलेगा। तो ये काफी बड़ा मुद्दा है आज के डेट में, जो कि समझने वाला है कि जनता तक अगर चीजें पहुंचानी है तो वो अफोर्डेबल थोड़ा करनी चाहिए, ठीक है। तो ऑनलाइन में कंपटीशन अच्छा हो रहा है, अच्छी बात यह है कि अच्छी चीजें आप लोगों को देखने को मिलेगी कंपटीशन की वजह से, तो ये कई सारी चीजें निकल कर आती है। तो डीमोनेटाइजेशन के कुछ अच्छे भी इंपैक्ट हुए और कुछ बुरे भी इंपैक्ट आप लोगों को देखने को मिले। तो अच्छे इंपैक्ट तो बोला था कि जो मनी हो जाए ये हो जाएगा, वो तो नहीं हुए, पर हाँ ये है कि लोगों की जिंदगी जो है अब थोड़ी कुछ आसान हो गई है इन सब चीजों की वजह से। मान लीजिए कोई दूर दराज वाले इलाके में बैठा है और उसको ऑनलाइन कुछ चाहिए था, ठीक है, वो पहले दुकानों पर घूमता रहता, अब उसको पता है कि उस दिन चाहिएगा सामान, तो अपना पहले ऑर्डर कर दे तो तीन चार पांच दिनों के अंदर उसके घर सामान पहुंच जाएगा। तो इस तरीके से आप लोग देखते हैं, ठीक है। तो ये काफी बड़े मुद्दे होते हैं। आप लोगों ने देखा कितने सारे लोगों तक किताबें पहुंची, ठीक है। तो वो सारे लोगों तक जो किताबें पहुंचाई गई थी वो सारी ऑनलाइन के थ्रू ही पहुंचाई गई थी यहाँ पर बेसिकली, ठीक है। मैक्सिमम जो सारी चीजें किताबें गई वो अमेजन के थ्रू मैंने आप लोगों तक पहुंचाई है। तो ये सारी चीजें किससे पॉसिबल हो पा रही है? पहले तो ये पॉसिबल नहीं थी, पता चला स्पीड पोस्ट करने जा रहा हूं डाकखाने में, पहले तो मेरा दिन वहीं पर ही खराब हो जा रहा है, फिर आप लोगों तक वो किताब जा रही है। तो ऐसी चीजें देखने को मिलती, तो ये सारी चीजें आप लोग समझ सकते हैं। तो कहीं ना कहीं जिंदगी भी सुगम हुई है। तो डीमोनेटाइजेशन के कई सारे इंपैक्ट यहाँ पर इनके द्वारा गिनवाने की कोशिश की गई है। टॉपिक देखिए काफी पुराना है, पर लेकिन कई बार ऐसे अगर पांच साल पूरे हो रहे हैं तो कुछ चीजें आप लोग समझ सकते हैं। कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ इस तरीके की चीजें आप लोग देखते हैं। पोस्ट कोविड नाइनटीन अभी इंपैक्ट जो है वो और ज्यादा बढ़ गया, तो उस तरीके से समझ सकते हैं, ठीक है। अभी यहाँ पर जो अगर देखिए ऑनलाइन चीजें होती है ना, अगर जिस तरीके से मान लीजिए किसी यू एस ए के अंदर या फिर कहीं पर जापान के अंदर कुछ घटना घटी, अगर यहाँ पर ऑनलाइन चीजें हैं तो फटाफट आप लोगों के पास में खबर पहुंच जाएगी। पर लेकिन अगर इंटरनेट नहीं होता तो खबर आती है आप लोगों के पास में एक हफ्ते बाद में कि हाँ ऐसा कुछ हो गया है जापान के अंदर में, ठीक है। पर लेकिन अभी क्या लगता है आप लोगों को, ये लगभग सात मिनट के अंदर, मतलब सात दिन में आ रही तो सात मिनट में पहुंच जाती है। तो ये फास्ट बढ़ा दिया, लोगों की जिंदगी जो है फास्ट कर दी है थोड़ी सी। तो ये सारी चीजें आप लोगों को देखने को मिलेगी। तो बहुत सारे आप लोग चेंज बोल सकते हैं, ऐसा कोई पर्टिकुलर एक सिंगल चेंज तो नहीं है, पर हाँ ये है कि हल्का सा आइडियाज के बारे में रख सकते हैं, ओके। आगे हम लोग यहाँ पर जो बात करने वाले हैं ये बेसिकली हम लोग बात कर लेंगे प्रीलिम्स फोकस के बारे में, ठीक है। एक एडिटोरियल आप लोगों का रह गया है, वो एडिटोरियल बेसिकली बात करेगा आप लोगों का कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टी के बारे में, ठीक है। तो कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टी छब्बीस ये थोड़ा लंबा आर्टिकल है, तो मुझे लगा कि इसको थोड़ा सा डिटेल में डिस्कस करूंगा क्योंकि बहुत सारी बातें आप लोगों को जानने को मिलेगी। तो या तो संडे में कवर कर लेंगे, सैटरडे में कवर कर लेंगे, ठीक है। कोई भी पॉइंट छूटेगा नहीं। लास्ट संडे में आप लोगों ने देखा कितने शानदार तरीके से आर्टिकल डिस्कस किया था। लास्ट संडे वाला अगर किसी ने नहीं देखा जरूर देखना, बहुत डिटेल में डिस्कस किया था वो आर्टिकल, उसमें सारी चीजें आप लोगों की क्वेश्चन बन सकते हैं और बने भी हैं अभी कई सारे एग्जाम में, तो छोड़ना नहीं है कुछ भी, ठीक है। तो ये बातें आप लोगों को देखने को मिलेगी। आगे चलते हैं, बात करते हैं कि इंडिया जो है वो बोल रहा है कि वन ट्रिलियन पैसा हम लोग को चाहिए। मैंने बोला था ना मोदी जी ने क्या किया, अभी मोदी जी बेसिकली बोले कि भाई साहब हम मान लेते हैं कि हम लोग दो हज़ार सत्तर दो हज़ार सत्तर तक हम लोग मान लेते हैं कि हम लोग आपके हिसाब से बेसिकली क्या करेंगे कि कार्बन न्यूट्रल कंट्री बनेंगे, ठीक है। हम लोग पर ये काम अगर करेंगे ना, पर लेकिन उसके लिए पैसा चाहिएगा हम लोगों को। तो मोदी जो मोदी जी हैं गुजराती हैं, तो उन्होंने बिजनेस वाला माइंड लगा दिया अपना और बोले कि पैसा दो तो काम करेंगे वरना नहीं करेंगे। तो हमारे पांच टारगेट थे। एक तो था कि हम लोगों ने क्या किया, पांच सौ गीगावाट कर दिया, यानी कि पचास गीगावाट और ऐड कर दिया, पहले चार सौ पचास था, ठीक है। दूसरा बोला कि पचास प्रतिशत जो है वो इलेक्ट्रिसिटी हम लोग क्या करने वाले हैं, बेसिकली रिन्यूएबल एनर्जी से बनाने वाले हैं दो हज़ार तीस तक का, ये बोला। इसी के साथ में टोटल कार्बन एमिशन जो है वो हम लोग वन बिलियन तक कट करने वाले हैं। और तीसरा यहां पर बेसिकली बोला गया कि इंडिया जो है वो कट करेगा जो जो कार्बन इंटेंसिटी है पैंतालीस परसेंट के करीब, जो पहले हम लोगों ने नहीं कि पैंतीस के करीब बोली थी, दस प्रतिशत और बढ़ गया। और न्यूट्रलिटी बोली यहां पर कि कार्बन जीरो हम लोग लेकर आएंगे दो हज़ार सत्तर तक लेकर आएंगे, पर लेकिन ये सारे काम हम तभी करेंगे अगर तुम पैसा दोगे, अगर पैसा नहीं दोगे तो ऐसा कुछ नहीं करेंगे। तो ये बातें आप लोगों को देखने को मिलेगी। तो यानी कि मोदी जी ने जो बिजनेस वाला काम कर दिया, ठीक है। आगे चलते हैं, काफी अच्छा है, देश को पैसा मिलेगा तो आगे बढ़ेंगी चीजें। शी जिनपिंग जो है वो चाह रहे हैं कि ये बाहुबली बन जाए चाइना के, और वही वो करने जा रहे हैं। आने वाले टाइम में ये काफी बड़ा मुद्दा आप लोगों को देखने को मिलेगा कि थर्ड हिस्टोरिकल रिवोल्यूशन, जो हंड्रेड ईयर हिस्ट्री अभी आप देखने को मिल रही है चाइना के अंदर पॉलिटिकल पार्टी की, कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ चाइना, तो उसको लेकर इनकी पोजीशन जो है वो बाहुबली वाली बनाने के पीछे पड़े हुए हैं, ठीक है। तो देखते हैं क्या सोल्यूशन निकलता है। बाकी अभी बात करें तो बोला जा रहा है कि वैक्सीन के जो डोज है वो खत्म नहीं हुए, तो आप लोग लगवा लो। हमारे जो बेसिकली हेल्थ मिनिस्टर ये बोल रहे हैं मनसुख भाई, मनसुख मांडविया जी, तो देखिए इसको, ठीक है। अभी बात करें सुप्रीम कोर्ट जो है वो एक प्ली सुनेगा यहाँ पर यू ए पी ए के बारे में। तो यू ए पी ए जो है इसको बोलते हैं अनलॉफुल एक्टिविटी जो प्रिवेंशन एक्ट होता है, बेसिकली उसके बारे में बात की जाती है। तो ये काफी बड़ा मुद्दा होता है और कई बार ये सामने निकल कर आता है, ठीक है। तो बेसिकली अगर इसको थोड़ा सा आप लोग समझना चाहेंगे तो क्या होता है कि अगर देश के अंदर कोई अनलॉफुल एक्टिविटी हो रही है ना तो उसको रोकने का काम करता है। तो ये जो एक्ट था हमारी कंट्री में बेसिकली नाइनटीन सिक्सटी सेवन में लेकर आया गया था। तो नाइनटीन सिक्सटी सेवन में लाया गया था कि हाँ चलो इस एक्ट को लेकर आते हैं, पर लेकिन आगे चलकर दिखा कि यहाँ पर कई सारी और चीजें होती हैं कि पहले तो ऑर्गेनाइजेशन थी कोई, फिर यहाँ पर पता चला इंडिविजुअल कोई यहाँ पर हरकतें करने लगा, तो बोला कि एक सौ अस्सी दिन के अंदर आप लोग इसको सुधारिए। और फिर बोला गया कि यहाँ पर इसको सुनने के लिए बेसिकली दो हज़ार उन्नीस में एक इसके अंदर चेंज लाया गया और बोला गया कि जो एन आई ए है यानी कि नेशनल इन्वेस्टिगेशन जो एजेंसी है वो यहाँ पर बेसिकली इसको देखेगा और कोई ऐसा मैटर निकल के आता है और कोई भी डी एस पी या ए सी पी की रैंक के नीचे ऑफिसर जो है इससे रिलेटेड केस को नहीं देखेगा। तो ये कुछ मुद्दे लाए और टेररिस्ट की लिस्ट में यहाँ पर इंडिविजुअल को भी बोला गया कि टेररिस्ट करार दिया जा सकता है, पहले ऑर्गेनाइजेशन को टेररिस्ट करार दिया जाता था। तो कई सारे मुद्दे देखने को मिले। अभी कस्टोडियल डेथ के बारे में बने तो उत्तर प्रदेश के अंदर बहुत बुरी हरकत देखने को मिलती है, जो पुलिस का तांडव कई बार बोला जाता है देखने को मिलता है। मतलब क्या है, मतलब ये कस्टोडियल डेथ क्या होती है, एक तरीके से एक्स्ट्रा जुडिशियल किलिंग भी आप लोग बोल देते हैं कि पुलिस अपने आप ही लोगों को बेसिकली जेल के अंदर पीट पीट कर मार दिया, कुछ ऐसी हरकतें कर दी, तो ये काफी बड़ा मुद्दा रहता है। अभी एक और केस देखने को मिला, इवन हमारी कंट्री में चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया के द्वारा ही बोला गया था कि ये काफी खतरनाक चीज है कि पुलिस स्टेशन के अंदर लोगों की जान चली जाती है, ठीक है, ये टॉर्चर है काफी बड़ा, ये नहीं होना चाहिए। और हमारी कंट्री में नेशनल क्राइम रिकॉर्ड ब्यूरो तो ये बोल रही है कि यार ये बदतमीजी कुछ ज्यादा ही होती है, ठीक है। अगर बात करें दो सौ छब्बीस पुलिसमैन ओनली कन्विक्टेड पाए गए यहाँ पर, जबकि केस देखने को मिले थे एक हज़ार सात सौ सत्ताईस। तो यानी कि एक तरीके से कि एक तरीके की कोई नहीं चाहेगा पुलिस वाला कि उसका दोस्त पुलिस वाला फंसे यहाँ पर। तो गंगाजल मूवी नहीं देखी कि अभी पवित्र कर देते हैं, जो कौन सा गांव था वो, रामपुर शामपुर क्या था जो, <laughs> तो वही बात है यहाँ पर। तो सेवेंटी परसेंट जो डेथ हुई यहाँ पर, तो only four point three percent आप लोगों को देखने को मिलेगा आज की डेट में जो है यहाँ पर एक तरीके से कई सारी जो कंडीशन निकल कर आती है, ठीक है। तो यहाँ पर अगर बात करें तो एक तरीके से कस्टडी में जो चीजें होती है तो फिजिकल बहुत सारी दिक्कतें, असोल्ट भी देखने को मिलता है। और उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़ और उड़ीसा, तो उत्तर प्रदेश टॉप पर है यहाँ पर, महामहिम उत्तर प्रदेश है, ठीक है, तो ये बोला गया है। अगर बात करें इंटरनेशनल स्टैंडर्ड की तो हम लोग इसको फॉलो करते हैं कि नाइनटीन नाइंटी सेवन में हमारे द्वारा यूनाइटेड नेशन जो कन्वेंशन था कि टॉर्चर नहीं करेंगे, तो ये बोलते हैं टॉर्चर ऐसा करते हैं कि लोगों को पता नहीं चलता, वो नहीं कहते कि ऐसी जगह मारो कि लोगों को दिखाना भाई <laughs> तो वो कंडीशन रहती है। संविधान के अंदर अगर बात करें तो प्रोविजन भी है राइट टू लाइफ के बारे में, पर लेकिन जब पुलिस का डंडा पड़ता है यहाँ पर तो ये राइट टू लाइफ जो है उसको साइड में कर देते हैं, तो ये कंडीशन आप लोगों को देखने को मिलेगी। तो बहुत सारे ऐसे मुद्दे जिनके बारे में आप लोग आइडिया रख सकते हैं, ठीक है। दिल्ली के अंदर अरविंद केजरीवाल जी जो है वो शादी को रजिस्ट्री नहीं होने दे रहे हैं, तो उसी के साथ में बोला जा रहा है कि काफी लंबे, अच्छा ये वाला नहीं है, एक सेकंड एक सेकंड, दूसरा आर्टिकल था शादी रजिस्टर वाला, तो एक सेकंड ये वाला ये, ठीक है। चालीस साल हो गए शादी रजिस्टर करने की कोशिश की जा रही है तो शादी रजिस्टर नहीं हो रही है, तो हाईकोर्ट कह रहा है दिल्ली गवर्नमेंट को, भाई साहब क्यों चाह रहे हो आप लोग इनकी बेचारों की शादी रजिस्टर क्यों नहीं करने दे रहे हो, ठीक है। तो वो चीजें हैं, बाकी साफ सफाई की बात चल रही है, तो ये मुद्दा है। अभी बोला जा रहा है शादी का सीजन आने वाला है, तो फिर से उन्होंने कहता है कि अब फिर से यहाँ पर लोगों के जो है घरों में अभी ज्वेलरी वगैरह खरीदी जाएंगे और वो सब चीजें, तो बोला यही जा रहा है कि पेंडेमिक चल रहा है पर लेकिन इन सब में कोई कमी नहीं आने वाली है, ठीक है। तो काफी लार्ज स्केल पर एक सीजन आने वाला है, बिग सेल लगने वाली है शादी की, जिसमें दूल्हे खरीदे जाएंगे अभी यहाँ पर जो जिन लड़कियों वालों के द्वारा, और इसी के चलते दिक्कतें देखने को मिलेगी, यानी कि काफी लार्ज स्केल पर दहेज मोटा आप लोगों को देखने को मिलेगा, तो बुरी चीजें देखने को मिलने वाली है काफी लार्ज स्केल पर, ठीक है। तो ये सारी चीजें निकल कर आती हैं सामने, तो काफी बड़ा इंपैक्ट डालती हैं सोसाइटी के ऊपर, खासकर जो लड़की वाला होता है सोचता है कि लड़की पैदा क्यों की, तो यहाँ से दिक्कतें आती हैं, तो ये चीजें रुकनी चाहिए कम से कम। आगे अगर बात करें, हाईकोर्ट जो है वो बेसिकली बोल रहा है कि आप लोगों को रिमूव करना चाहिए ऑनलाइन आर्टिकल, तो राइट टू फॉरगेट के बारे में बात करता है, यानी कि अगर कोई पर्सन ऑलरेडी किसी चीज को लेकर सजा पा चुका है तो उसका डेटा ऑनलाइन है तो उसको हटाओ, तो उसी के चलते यहाँ पर बात की जा रही है, ठीक है। तो ये भी आर्टिकल इक्कीस के अंदर बेसिकली आता है, right to life, right to privacy, right to forget, ठीक है। अगर बात करें क्वालिटी काफी खराब हो चुकी है, तो सजेशन ये है कि घर से बाहर न निकलिए, अगर चाहते हैं कि आप लोग हष्ट पुष्ट रहें तो ये आप लोग थोड़ा ध्यान रखिएगा।
बाकी आगे बात करें तो बीजेपी जो है और बोल रही है कि मिलकर सबको साथ में लेकर आओ और तो यमुना को साफ करोगे, ठीक है। तो यमुना को साफ कर लो, गंगा तो हो गई काफी दिनों से, अब यमुना कर लेते हैं। <laughs> मतलब इतने लंबे समय से यार इतनी चीजें चल रही हैं, सत्तर साल पिछहत्तर साल आज़ादी के सेलिब्रेट कर रहे हैं, पर लेकिन अब तक हमारी जो नदियां हैं वो ऐसी की ऐसी हैं, तो सोचने वाला मुद्दा है, ठीक है। चलिए जो भी है, गवर्नमेंट काम कर रही है पर लेकिन सही डायरेक्शन में नहीं हो पा रहा है, वो एक अलग बात है। आगे बात करते हैं यहाँ पर जो बेसिकली अभी कई जगह लैंडस्लाइड देखने को मिलती है, उसकी वजह से जो दिक्कत होती है, तो केरला के अंदर ये काफी बड़ा मुद्दा रहता है, खासकर अगर साउथ इंडिया में। तो उसी के बारे में बात की जा रही है। अभी फिलहाल यहाँ पर और चीज़ें देखने को मिली, रोड पर आ जाती हैं जो टूट कर यहाँ पर चट्टाने, तो ये लैंडस्लाइड वाला मुद्दा बेसिकली काफ़ी खतरनाक होता है, इसकी वजह से कई सारी चीज़ें देखने को मिलती हैं। फ्लड हो गया, लैंडस्लाइड हो गया, तो इसके चलते आप लोगों को दो कमेटी के नाम बताने हैं जो बेसिकली वेस्टर्न घाट के बारे में बात करती थी, मैंने आप लोगों से डिस्कस भी किया था, ठीक है। नेक्स्ट मुद्दा यहाँ पर है करतारपुर कॉरिडोर के बारे में। अभी यहाँ पर लोगों ने आना जाना स्टार्ट किया जा रहा है, तो पिलग्रिमेज जाएंगे करतारपुर कॉरिडोर पर। तो याद रखना करतारपुर कॉरिडोर जो है यहाँ पर ये बेसिकली हमारी कंट्री में डेरा बाबा नानक, तो इनको कनेक्ट करता है, और ये किस नदी के ऊपर है, तो ये है रावी, रवि आप लोग बोल देते हैं रावी या फिर, ठीक है। तो ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है, तो जिसके बारे में आप लोग याद रखते हैं। तो इसको कनेक्टिविटी की भी बात यहाँ पर की जा रही थी, ठीक है। बाकी यहाँ पर चाइना जो है वो बोल रहा है कि अगेंस्ट है कोल्ड वॉर के, वो नहीं चाहता है एशिया पैसिफिक में कोल्ड वॉर रहे, जैसे यू एस ए और यू एस आर के बीच में एक टाइम पर कोल्ड वॉर देखने को मिलती, तो अब नहीं होनी चाहिए। यहाँ से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन सकता है, एक पर्टिकुलर पर्सनैलिटी थी जिनका नाम था डी डी क्लार्क, ठीक है। तो उनकी रिसेंटली अभी डेथ हो गई है, उनको नोबेल पीस प्राइज भी मिला था नेल्सन मंडेला जी के साथ मिलकर नाइनटीन नाइंटी थ्री में। नेल्सन मंडेला जी के द्वारा अपार्थाइड के खिलाफ लड़ा गया था। ये क्या थी, रंग भेद की नीति थी साउथ अफ्रीका में, जिसके चलते काले और गोरों में भेद रहता था, तो उसको सुधारने की कोशिश की गई थी। बाकी यहाँ पर बात की जा रही है कि अभी जो हमारे <clears throat> minister हैं बेसिकली जो कम्युनिकेशन अश्विनी वैष्णव, तो फाइव जी स्पेक्ट्रम आने वाला है, ठीक है। तो आगे आने वाले टाइम में बल्ले बल्ले आप लोगों की होने वाली है। इसमें अलग अलग वेवलेंथ पर अलग अलग आइटम चलते हैं, ठीक है। तो उसके चलते चीजें इंजॉय होने वाली है, ठीक है। तो क्या क्या चीजें होने वाली है, काफी कुछ रहने वाला है। तो यहाँ पर अगर आप लोग देखिएगा तो यहाँ पर देखिए जो वेवलेंथ होती है, रेडियो वेव हो गया, माइक्रोवेव हो गया, इंफ्रारेड हो गया, ठीक है, अल्ट्रा, एक्सरे और गामा। तो इस तरीके से आप लोग इनकी फ्रीक्वेंसी और इस तरीके से आप लोग यहाँ पर बेसिकली इनका काम करने का तरीका देखने को मिलेगा। तो आने वाले टाइम में स्पीड जो है वो काफी हाई इंस्ट्रूमेंट की आप लोगों को देखने को मिलेगी, काफी ज्यादा फायदा आप लोगों को देखने को मिलने वाला है। तो यानी कि बहुत कुछ आप लोगों को आने वाले टाइम में देखने को मिलेगा जिसको आप लोग एंजॉय कर सकते हैं, ओके। तो ये थे मुद्दे जिसके बारे में याद रखिएगा। फिर से बोल रहा हूँ, जो आर्टिकल बचा है उसको मैं डिस्कस कर लूंगा, टेंशन बिल्कुल भी मत लेना। तो कई सारे इंपॉर्टेंट आर्टिकल हम लोगों ने डिस्कस किए, इसी तरीके से एंजॉय करते रहिए। अगर लगता है आप लोगों को लेक्चर फायदा पहुंचा रहा है तो इसको लाइक कर कर आप लोग बता सकते हैं, डिसलाइक कर कर कैसा लगा लेक्चर, फीडबैक जरूर देना। पीडीएफ टेलीग्राम से जाकर डाउनलोड कर लेना और आंसर राइटिंग भी टेलीग्राम पर पोस्ट कर दूंगा और फेसबुक पर तो पार्ट बना सकते हैं। क्वेश्चन के आंसर जो रहेंगे जो पूछता हूं वो नीचे भी मैं पिन कर दूंगा, उसको आप लोग देख लेना, ठीक है। तो आज के लिए ही इतना ही, इसी को लेक्चर को समाप्त करते हैं। नेक्स्ट लेक्चर मिलता हूं, तब तक अपना ध्यान रखिए। बड़ों को नमस्ते, छोटों को प्यार, छोटी सी लाइफ एंजॉय करा। मिलता हूं नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए जय हिंद।